बेसिकली सबसे पहले जो यंत्रों के बारे में बात की गई है ना, वो शिव पुराण में और पार्वती जी के क्वेश्चन, पार्वती जी ने जब क्वेश्चन किया था शिव जी से, यंत्र चिंतामणि के अंदर, इसके अंदर सबसे पहले मेंशन किया गया है कि ऐसा कोई सिंपल स्मॉल प्रोसीजर बताओ शिव जी कि जिसमें मुझे ना कोई योग करना पड़े, ना कोई तप करना पड़े, मतलब कोई भी सिस्टमेटिक जो पूजा, ओके, कोई भी जो सिस्टमेटिक पूजा होती है या जो रिचुअल्स हम फॉलो करते हैं while performing, you know, for fulfilling desires और to get liberate for specific purpose, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं अगर हम जप तप नहीं कर रहे हैं। तो वहां पे उन्होंने यंत्र के बारे में मेंशन किया है कि हम स्मॉल छोटे छोटे यंत्र बना सकते हैं अलग अलग पर्पसेस के लिए, ठीक है। अब यहाँ का एस्ट्रोलॉजिकल इसका सिग्निफिकेशन क्या है, इसको हम रेमेडीज की तरह भी यूज करते हैं, right. So for remedies it is mention कि you have to use the shapes, जितने भी शेप्स होते हैं वो geometrical shapes different different planets के लिए इंडिकेट किए गए हैं। There are proper rituals और proper procedure where you have to place it. So स्थान पात्र काल को जब हम uh, जानते हैं, like if you are going to perform this remedy on a specific time zone, एक स्पेसिफिक जगह पे, वहां की एक एनर्जी होती है, एक uh, तिथि की एक एनर्जी होती है, ठीक है। तो अभी हम स्टार्ट करने से पहले ना एक बार uh, गणेश जी को याद कर लेते हैं। कोई भी नया लर्निंग लेने से पहले it is important to remember Ganesh. And जो ये वर्कशॉप होने वाली है इसके अंदर हम एक बहुत स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस को समझने वाले हैं, जानने वाले हैं। तो आपके जो भी कुल देवता हैं, आपके जो भी इष्ट देवता हैं, आप उनको ध्यान करके एक बार उनका आचमन करो, मतलब उनको बुलाओ कि वो आपको हेल्प करें इस प्रोसेस में, इस जो भी चीज हम आज सीखने वाले हैं यंत्र को के रिगार्डिंग, जो भी बेसिक इंफॉर्मेशन या लर्निंग हम समझने वाले हैं, सो that आपको ये अंडरस्टैंडिंग में कोई भी प्रॉब्लम ना आए, कोई भी इश्यूज ना आए। ओम एकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंते प्रचोदयात्। And with this We remember the embodiment of knowledge, संपूर्ण ब्रह्मांड को जिन्होंने ज्ञान दिया है, श्री दक्षिणामूर्ति। सो जिनके पास गुरु नहीं है, जिनको मंत्र दीक्षा नहीं मिली है, I request them to kindly remember Prabhu Dakshinamurthy और uh, आप गायत्री, दक्षिणामूर्ति गायत्री का जाप करें, मतलब जाप ना करें तो एटलीस्ट आप नाइन टाइम्स मंत्र को चैंट करें and then process with this, because it is very important. आपके इष्ट का आपके साथ में आशीर्वाद होना बहुत जरूरी है। अगर आज हम सब लोग यहाँ पे सीख रहे हैं या कुछ नया टॉपिक समझ रहे हैं, it is because universe wanted कि आपको इस टाइम पे, आज के दिन इतना शुभ दिन है कि ये लर्निंग मिलनी चाहिए या ये इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए, सो that आगे आपको हेल्प करे। तो यंत्र होता क्या है? यंत्र एक डिवाइस है, it is a machine जो कि आपको सोल से कनेक्ट करता है। जिस तरीके से बॉडी के लिए सोल है, दिए के अंदर बाती है, उसी तरीके से यंत्र है डीटी के लिए। हम जिस भी देवता की पूजा करते हैं उसका जो फिजिकल फॉर्म है वो यंत्र होता है, ठीक है। तो अब यंत्र के बारे में अगर हम और देखते हैं कि यंत्र को तीन पार्ट में जब हम डिवाइड करते हैं तो यंत्र बेसिकली फॉर्म, फंक्शन और पावर के बेसिस पे काम करता है। तो मूल रूप से जो ज्योमेट्रिक डिजाइन है यंत्र की, जो ज्योमेट्रिकल फिगर है, उसको हम तीन पर्पस में यूज करते हैं। पहला होता है आकृति रूप, दूसरा होता है क्रिया रूप, तीसरा होता है शक्ति रूप। तो आकृति रूप होता है जो साधक होते हैं, जो साधना करते हैं, राइट। क्रिया रूप जब आप किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए, जो हम रेमेडीज के अंदर जो यूज करते हैं ना, जो जैसे दीपांशु सर बोलते हैं कि ट्रायंगल बना लो या स्क्वायर बना लो अगर आपको किसी को प्रोटेक्ट करना है। सो, क्रिया रूप के अंदर स्पेसिफिक पर्पस के लिए जब यंत्रों का इस्तेमाल किया जाता है वो क्रिया रूप के अंदर फॉल करता है। अब शक्ति रूप के अंदर क्या मेंशन किया है, जब आपको पावर चाहिए, जैसे मैजिकल बैटरीज काम करती है, ठीक है, हम बहुत कनेक्ट फील करते हैं पॉजिटिव एनर्जी से, पॉजिटिव सोर्स से। सो शक्ति रूपा is more of a meditation purpose के लिए जब हम यंत्रों का इस्तेमाल करते हैं, हीलिंग के लिए जब हम यंत्रों का इस्तेमाल करते हैं, फंक्शन के अंदर हम स्पेसिफिक क्रिया को करने के लिए जब हम यूज कर रहे हैं ना, क्रिया कोई भी काम करना, if to perform any task, and आकृति रूपा के अंदर वी आर इमेजिनिंग डीटी. हमारा जो डीटी है, हम जो भी, हम किसी ने भगवान को देखा नहीं है, right? So with the help of yantra you can imagine your deity, how your deity look. अब इसके अंदर यूनिवर्स का, because yantra is said to be universal pattern, molecules, जब सबसे पहले मंत्र मिलता था कि मंत्र को जब आप प्रॉपरली मैनिफेस्ट कर लेते हो, लाख डेढ़ लाख, हर मंत्र का एक डिफरेंट टाइम फ्रेम होता है। तो जब पहले ऋषि मुनि क्या करते थे, जब वो यंत्र को मैनिफेस्ट कर लेते थे जाप करके, वो सेचुरेट हो जाते थे मंत्र से। अब वो सेचुरेशन पॉइंट आने के बाद में they use to I mean see things in a molecular form. Three D formation में उनको डीटी का इमेज दिखता था, that we call three D dimensional जो यंत्र होते हैं। और जब वो उस स्टेट से ऊपर उठ जाते थे, then they can see the two D figure, जो हम ये अभी देख पा रहे हैं, because आपने श्री यंत्र को थ्री डी फिगर में भी देखा होगा। सो, वो विजन उनको, उनके डीटी वाइल डूइंग तपस्या they get the vision, and then फिर वो गुरु शिष्य पद्धति के अकॉर्डिंग जो उन जो साधक होते हैं, that's how it is transferred from your guru to different syllables. Now moving forward, ये तीन पार्ट हमारे हो गए। अब हमारा जो मेन पर्पस है यहाँ के अंदर, हमें क्रिया रूप पे फोकस करना है कि हमको फंक्शंस में कैसे यूज करना है। हालाँकि मैं इसमें आकृति रूप और शक्ति रूप के बारे में आपको थोड़ा बहुत इंफॉर्मेशन दूँगी, but I am not liable to tell you about the आकृति रूपा, because उसके लिए आपको श्री विद्या के उपासक होना बहुत जरूरी है। If you are not disciple, आप उस पर्टिकुलर उसको फॉलो नहीं कर रहे प्रोसीजर को, क्योंकि इसकी उपासना ही चार से पांच घंटे एक जगह बैठ करके होती है, एक एक टाइम की उपासना की बात हो रही है। सो, ये उपासक के लिए आकृति रूपा, ठीक है। Power principle is for healing purpose. काफी सारे लोग हैं जो कि हीलिंग के अंदर भी हैं, यहाँ पे कनेक्टेड हैं, जो मेडिटेशन पर्पस से भी क्लासेस को ज्वाइन किए हैं कि अब वो वहाँ से पॉजिटिव एनर्जी कैसे ग्रेस्प कर सकते हैं। तो जनरली होता क्या है कि जब कोई भी प्राण प्रतिष्ठा होती है ना किसी भी देवता की, तो वो देवता की प्राण प्रतिष्ठा के नीचे एक यंत्र को इंस्टॉल किया जाता है। अब पर्पस क्या होता है कि when you are worshipping, जब आप प्रेयर्स कर रहे हो, जब आप चैंटिंग कर रहे हो, तो हमारी चैंटिंग में मंत्र से कुछ स्पेसिफिक वाइब्रेशंस निकल रहे हैं, कुछ फ्रिक्वेंसी निकल रही है। अब वो फ्रिक्वेंसी स्टोर होती है यंत्र के अंदर।
right? So yantra, it's, it's a storage of energy so that you can take, uh, the energy from it. अब यहाँ पे भी जो प्राण प्रति-, प्रतिष्ठा होते हैं टेम्पल्स के अंदर, you can see granite, uh, statues होते हैं, विग्रह होते हैं, जो कि मूर्तियाँ, uh, मार्बल की मूर्तियाँ होती हैं, राइट, शिला के विग्रह होते हैं, एंड then उसके बाद में मेटल के विग्रह होते हैं। अकॉर्डिंगली घर के अंदर भी हम लोग स्थापना करते हैं छोटे-छोटे देवी देवता की, जो लाइक हैंड फिगर, अब आपकी हथेली के बराबर छोटी-छोटी मूर्तियाँ होती हैं, विग्रह होते हैं। बट वो तब तक अफेक्ट नहीं होगा क्योंकि अब आप वर्शिप कर रहे हो एक जगह पे, एक जगह पे बैठ करके, अब you are chanting, आज पूजा हो गया, कल हो गया, बट वो स्टोर नहीं हो पा रही एनर्जी, वो सिर्फ उसी मोमेंट के लिए है। In order to store that energy we need yantras. Okay, so अब ये, uh, this, uh, is mentioned in Yantra Chintamani where Parvati is asking to Shiva, बिना मंत्रे जपे होमर वल्कपेशे न च प्रभु तक्षणा जायते सिद्धे सुसिद्धा सर्व कामदा। मतलब बिना ही मंत्र जप होम इत्यादि किए सुखपूर्वक साधक यानी नेटिव whosoever is performing, उसको बहुत कम से कम टाइम के अंदर उसकी पूरी डिजायर पूरी हो जाए, जो हम क्रिया फॉर्म की बात कर रहे थे। This is what was the question of Parvati from, uh, from, uh, God Shiva, कि अब जिसमें मारण आता है, आकर्षण आता है, विद्वेषण आता है, सम्मत और सम प्रकार के, मतलब these are the six type of अभिचार which is used for yantras. इसके अंदर भी हम एक स्पेसिफिक टाइप पर ही फोकस करेंगे, which is sattvic practices. So basically इसमें जो छह तरीके की, अ, अ, वो यूज होती है आपकी यंत्र के जो प्रोसीजर है, जिसमें मारण, उच्चाटन, जो तांत्रिक क्रियाएँ होती हैं, उसमें एक होता है प्लानिटरी इफेक्ट्स को, जो प्लैनेट्स के इल इफेक्ट्स हैं उसको कम करने का जो तरीका होता है, that is the शांति प्रक्रिया, जो हम शांति के लिए यूज होते हैं। So this is used for that purpose too. ठीक है, I hope आपको समझ में आ रहा है इंग्लिश में भी और हिंदी में भी। I am trying to cover both the languages, क्योंकि I guess Deepti को समझ में, अ, हिंदी में इतना प्रॉपरली नहीं आ रहा है। अब जब हम य-, यंत्र बनाते हैं, यंत्र बनाने के टाइम पे जब हम किसी गुड पर्पस से यंत्र बना रहे हैं, ठीक है, तो जैसे उसमें उस पर्टिकुलर टाइम पे आप जब लाइन यूज करोगे, जब लाइन ड्रॉ करोगे, तो वो ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाएँगी। When you are using or when you are while making any yantra, you have to, uh, draw the lines from east to west direction.
जो नेगेटिव वर्क होता है, जैसे उच्चाटन हो गया एनिमीज से बचने के लिए, because अब यहाँ पे एनिमीज जो नेगेटिव इफेक्ट होता है कि आप, आपकी जान पे खतरा है, राइट, कुछ भी इश्यूज आ रहा है, जो नेगेटिव क्रिया है, it could be positive, intention can be positive, but जब वो नेगेटिवली आप नेगेटिव वर्क के लिए यूज कर रहे हो, वहाँ पे वो वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन की तरफ होता है वाइल मेकिंग, तो आपकी लाइंस का सर्कुलेट मोशन इस तरीके से होना चाहिए। Now second, when you are making any circles, clockwise आप यूज करोगे for positive purpose, anti clockwise will be use for negative things to overcome your enemies और डिजीज हो गया, ठीक है। अब आता है डायरेक्शंस ऑफ यंत्र और मुहूर्त की अगर हम बात करते हैं तो मुहूर्त क्या है। सो ऑस्पिशियस टाइम देखना बहुत इंपॉर्टेंट है जब भी हम यंत्र बनाते हैं। तो जब भी कोई यंत्र किसी अच्छे काम के लिए यूज हो रहा है तो वो मॉर्निंग में लिखा जाएगा, at the time of sunrise. अगर हम पीस के लिए, शांति के लिए यूज कर रहे हैं तो वो मिडनाइट में बनाया जाएगा। अगर वो विदेशन के लिए यूज हो रहा है आफ्टरनून में बनाया जाएगा। अगर हम डेथ, डेथ के पर्पज से वो बनता है तो वो इवनिंग में बनाया जाता है। उच्चाटन के लिए जब यूज होता है या मोहन के लिए या वशीकरण के लिए, मतलब अट्रैक्शन के लिए, these are the parts of yantras जब अलग-अलग पर्पज से यूज होता है, तो टाइमिंग is very important, ठीक है। तो ये आपका आफ्टरनून में होता है। उच्चाटन, मोहन, वशीकरण और आकर्षण is for afternoon, okay. अगर हम किसी गुड कॉज के लिए बना रहे हैं तो वो मॉर्निंग में यूज होगा या फिर मिडनाइट में, ठीक है। Now comes days. अब यहाँ पे, अ, मैं थोड़ा सा आप लोगों से पूछना चाहूँगी कि, अ, आप लोगों के पास में थोड़ा बहुत आइडिया है रिगार्डिंग प्लैनेट्स, प्लैनेट्स के लिए कौन-कौन सा दिन डिनोट किया गया है? Anyone?
Yes ma'am.
And, and, uh, which direction is given to which planet? This is for astrological, uh, purpose. या कौन सा प्लैनेट कहाँ पे एग्जॉल्ट होता है? Any idea?
Yes.
So can you please explain ताकि बाकी लोगों को एक बार मालूम पड़ जाए।
सूर्य मेष में एग्जॉल्टेड है।
ठीक है, मेष ईस्ट डायरेक्शन में होता है।
और चंद्रमा वृषभ राशि में एग्जॉल्टेड है।
ठीक है। हम्म।
मंगल कर्क अ, मकर राशि में।
ठीक है।
बृहस्पति कर्क राशि में।
ठीक है।
शनि तुला राशि में।
हम्म।
बुध अ, वर्गो में।
हम्म।
शुक्र अ, पाइसिस में।
ठीक है, डायरेक्शंस पता है इनकी?
सबकी नहीं पता अ, सबकी नहीं मालूम है।
ठीक है, प्लैनेट्स की सिग्निफिकेशन पता है कि सन का काम है फेम।
जी।
ठीक है, फेम के लिए हो गया, विजन्स के लिए हो गया। मतलब I guess आप लोग मोस्टली लोग यूट्यूब चैनल से आए तो uh, उसके अंदर रिचुअल्स ऑफ हैप्पी सोल के अंदर सर ने मेंशन किया हुआ है अलग अलग पर्पस के लिए अलग अलग डायरेक्शंस उन्होंने बताई है, राइट। सो अब यहाँ पे uh, अगर प्रॉपर्टी लिटिगेशंस हैं, प्रॉपर्टी से रिलेटेड इश्यूज है, हेल्थ का ट्रबल है, तो हम मंगल का दिन पकड़ेंगे और मंगलवार को पकड़ेंगे। मतलब उसका फिर हमें ये मालूम होना चाहिए कि जो प्लेसमेंट होना चाहिए ना यंत्र का, वो उस डायरेक्शन में होना चाहिए जहां पे वो एग्जॉल्ट कर रहा है। ठीक है, अब वहीं पे रिलेशनशिप का प्रॉब्लम है तो शुक्रवार का दिन पकड़ेंगे। ठीक है, वही आपको मेंटल पीस के लिए चाहिए। बहुत सारे लोग होते हैं परेशान बाकी सारी चीजें, लेकिन मेंटल पीस नहीं है लाइफ के अंदर, तो हम मंडे का दिन चूज करेंगे। सेम वे जो ग्रह वाले यंत्र हैं, आप जिस भी डीटी की पूजा करते हो, अब जैसे विष्णु जी की पूजा कर रहे हो तो विष्णु जी, आप देखो ना मरकरी के डीटी हैं, तो बुधवार का दिन चूज करेंगे। So that's how you have to choose. Any doubt या अगर किसी और को समझ में नहीं आ रहा तो you can ask, unmute yourself, पूछ सकते हो।
Uh, ma'am, if you could just like tell me in English because it was just going above my head. I couldn't understand anything what you were trying to tell.
Okay, alright. So Deepti, I am telling that uh, we have different planets, and for different planets there are different uh, characteristics and different kind of roles and responsibilities given to different planets, right? So likewise, if there is something related to your uh, profession, then we look to Saturn. If there is some concern regarding health, we'll look to Mars, because Mars is one who is ruling Mesh Rashi, which indicates your health and your overall persona and personality. If there is some issues related to mental peace, then we'll look to Moon. Okay. Likewise, there is a day given to every planet.
So now we understood that there is particular task which is performed by these planets. Accordingly, if we have to make yantra for any specific task regarding career, profession, then we will choose Saturday. Why? Because Saturn is governing your profession department. I hope it is clear now. Okay. And now coming to the directions, we will be putting these yantras in the direction where the planet is going and exalting. Okay. So if Saturn is getting exalted in Libra, Libra is given to west direction. Understood? If we are making any, uh, yantra regarding sun, to worship sun or to get fame or to get recognition, then we will put that particular yantra in east direction on the day of Sunday, or accordingly to start or initiate that day, we will be, I mean, to make the yantra, we will choose that particular day to initiate the drawing purpose. Okay, I hope it is clear now.
Yes, yes, ma'am.
Okay, बाकी, बाकी लोगों को भी क्लियर हो गया रिगार्डिंग this, because ये बहुत मैंने क्विकली बता दिया, but it is
Yeah, thank you.
Ma'am, uh, ma'am, can you just tell uh, the direction for each like planet?
important.
Like for Sun, you said east. For Saturn, it is west. For Moon, it is.
Hmm, we will come on directions. I will be sharing the PPT. PPT में मैंने मेंशन किया है, मैंने कोशिश की है कि मैं सारे पॉइंट्स कवर कर लूं, अगर कुछ मिस आउट हो जाता है so do let me know, ठीक है? Okay, so you can just have a look on it. Thursday is for all good cause, like love, affection, cure of disease. Why Thursday is given for this particular purpose? Because जो बृहस्पति हैं वो हैप्पीनेस के कारक हैं, प्रॉस्पेरिटी के कारक हैं। ओके, इसलिए थर्सडे वाले दिन हम जो भी, अ, यंत्र बना रहे हैं which is related to affection, to cure disease, overall prosperity के लिए, हैप्पीनेस के लिए we will choose Thursday. Friday and Wednesday is for love affairs, Mohan, वशीकरण। अब ये देखो, मोहन, वशीकरण, आकर्षण, ये पार्ट रिलेशनशिप का है। आइडियली लोग वशीकरण के लिए तब आते हैं जब वो किसी को पसंद करते हैं, जब उनका अटैचमेंट होता है। सो अटैचमेंट और अट्रैक्शन के लिए जो यंत्र होते हैं, अगर हम इसको और थोड़ा सा, अ, लॉजिकली समझें तो रिलेशनशिप को जो भी सेगमेंट कंट्रोल कर रहा है, बिजनेस को, सेल्स को, कम्युनिकेशन को जो भी सेगमेंट कंट्रोल कर रहा है, वो फ्राइडे और वेंसडे होगा, ठीक है।
Sunday is for disease, affection, power, authority, favour, meeting with superior dignitaries, government से रिलेटेड कुछ काम करवाना है क्योंकि सूर्य उसी का कारक है। सैटरडे मारन उच्चाटन, इसके आगे ऐड कर लेना, मारन उच्चाटन को काट करके सिर्फ इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए, for profession as well. Tuesday is for litigations, enemies, विदेशन, मारन। सो बेसिकली लड़ाई झगड़े, मंगल वाला जो काम है ना वो आपका ट्यूसडे को फॉल करेगा। और यहाँ मंडे में जो लव और अफेक्शन दे रखा है, it is for mental peace, ठीक है। अट्रैक्शन बिटवीन सेक्सेस, मतलब इनिशियली आप किसी जो फर्स्ट स्टेज होता है किसी भी रिलेशनशिप का, it is like आपको वो पर्सन मन से पसंद आता है, आपका मन करता है उससे बात करने का, इसलिए यहाँ पे मंडे में अट्रैक्शन बिटवीन सेक्सेस लिखा हुआ है। अब ये हमने डेज तो चूज कर लिए, अब ये ऐसा नहीं है कि किसी भी दिन पे बन जाएगा। We have to closely see कि उस दिन अमावस है, चंद्र ग्रहण है, पूर्णमासी है, सूर्य ग्रहण है, मतलब you have to be cautious. अमावस के दिन अगर सैटरडे पड़ रहा है तो it is the best day to make profession का यंत्र। फुल मून के दिन अगर फ्राइडे फॉल कर रहा है तो you can go ahead and make yantras related to wealth, prosperity, आपका relationship related. Okay, so basically these are the days, auspicious days, जहां पे जनरली I guess पूरे वर्ल्ड में जो भी लोग साधना में है वो यही दिन चूज करते हैं कोई भी यंत्र बनाने के लिए, दिवाली, होली, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, पूर्णमासी। Okay okay, so practical uses क्या होते हैं? अभी तक हम सुन रहे हैं कि ये होता क्या है, अ, अ, मारन उच्चाटन, what is, what is the meaning? वशीकरण होता है हमको जब किसी आदमी से कोई अपना काम करवाना है, हमें उसके थॉट्स को कंट्रोल करना। This can be for positive purpose too and negative purpose too. We will not touch this thing. Now coming to Shanti Karan. These yantras deal with the cure of disease, aids in warding off malefic influence of soul and planet. कोई भी प्रॉब्लम आपकी आत्मा, आपके शरीर और आपके प्लैनेट्स की वजह से जो आ रहा है, जैसे होता है ना कुछ लोग आ, बोलते हैं नजर लग गई है या कुछ करवा दिया है, राइट, बंधवा दिया है, बंधन कर दिया है, चौकी बंधवा दी है, वो सब शांति कारण के अंदर फॉल करेगा। Because this particular purpose you are using to ward off yourself, अपने आप को बाकी चीजों से बचाने के लिए आप कर रहे हो। फिर स्तंभन, किसी आदमी को कोई काम करने से रोकने के लिए, ठीक है, आपका कोई एनिमी आपके ऊपर कोई, अ, बेसिकली हमला कर रहा है या वो कुछ भी ऐसा है, जैसे लिटिगेशंस में होता है ना कि आपका ओपोनेंट आपको हराने की कोशिश कर रहा है and you are correct at your place, तो वहाँ पे स्तंभन will be used so that सामने वाले के एफर्ट्स यूजलेस हो जाएँ, आपने उसको स्टॉप कर दिया है। विदेशन होता है जब आपको दो लोगों के बीच में डिफरेंसेस पैदा करने हैं। उच्चाटन होता है डिस्ट्रैक्शन क्रिएट करने के लिए कि सामने वाले पर्सन का फोकस ना रहे उस पर्टिकुलर वर्क के ऊपर। एनिमीज को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए यूज होता है, ठीक है कि, अ, अब इसके बाद में मारण, तो इस, ये, इसको तो शास्त्रों में मना किया है कि ये पर्टिकुलर क्रिया यूज नहीं करनी चाहिए मारण, but, uh, people who are into tantra practices who are not sadhaks, जो कि बहुत लो लेवल की तांत्रिक प्रैक्टिसेस में है, they follow, uh, these all you know options for negative purpose to harm other. अब यंत्र को अगर हम एस्ट्रोलॉजी से, एस्ट्रोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि एस्ट्रोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है कि यंत्र प्लैनेट की जो एनर्जीज हैं, because her planet को उस हर प्लैनेट का एक डीटी है और हर डीटी, अ, का एक फिजिकल फॉर्म है जिसको हम यंत्र कहते हैं। तो उस प्लैनेट की एनर्जीज को, उसके मैलेफिक इफेक्ट्स को नलिफाई करने के लिए and in order to get benefit from those, uh, planets, I mean एक होता है ना कि बहुत, uh, आपकी कुंडली में राजयोग है लेकिन, uh, स्ट्रेंथ नहीं है प्लैनेट के अंदर। अब there are n number of ways that people choose to provide strength to any particular planet. They can use stones, uh, they can you know perform any, uh, specific lifestyle. जो जैसे सैटर्न के लिए you have to become very hard work, for sun you have to become disciplined. Same way there are certain, uh, different kind of lifestyles given to different kind of planets. So either you can opt for it, and one option is to go with yantras, to worship the deity with the help of yantra. जैसे हम मंत्र जाप करते हैं किसी भी प्लैनेट का, उसी तरीके से हम यंत्र की पूजा भी कर सकते हैं, क्योंकि यंत्र और जब मंत्र मिलते हैं तब, अ, डीटी को अलाइन करने में डीटी की जो भी इष्ट है उनकी, अ, एनर्जी से बेनिफिट हमें ज्यादा होता है, ठीक है। Now coming to shapes of yantra.
अब जो चतुर्भुज है ना, चतुर्भुज सन इज द वन जो फाउंडेशन है। अब किसी भी घर का, जब हम कोई भी घर बनाते हैं तो सबसे पहले फाउंडेशन रखी जाती है उसकी, राइट? अब वो फाउंडेशन आप देखोगे या तो इधर it is in a rectangular form और it is in a square form, cubical form. वो इसलिए क्योंकि वो एक, आप जब कोई भी आ, काम शुरू करें उससे पहले उसका एक बेसिक नींव रखी जा रही है, फाउंडेशन रखा जा रहा है। तो किसी भी यंत्र का जो फाउंडेशन है वो चतुर्भुज जो कहते हैं वो उससे रखा जाता है। सो बेसिकली इसका जो एस्ट्रोलॉजिकल सिग्निफिकेशन है चतुर्भुज का, स्क्वायर का, वो स्टेबिलिटी को दर्शाता है, ग्राउंडिंग को दर्शाता है, and it is earth element. Square is for earth element which represent grounding and stability. अब which planet is associated with square is sun. And sun क्या सिंबलाइज करता है? It symbolize vitality, authority, individuality in astrology. Now the next shape which comes, circle, जैसे हम चक्र यंत्र कहते हैं। चक्र यंत्र क्या होता है? वो होलनेस को, किसी भी चीज, कोई भी चीज कंप्लीट हो जाती है ना, then it makes a circular form. It symbolize wholeness, infinity and cyclical nature of life. Because like karma, it, it's like you are starting something and coming back to that place. That's how circle is formed. So कोई भी चीज जो रिपीटेड मोशन पे होती है, this comes into chakra, this comes into chakra yantra or circle. Planet which is associated with circle, it is moon. तो चंद्रमा क्या गवर्न करता है? चंद्रमा गवर्न करता है आपकी इमोशंस को, इंट्यूशंस को, आपके सबकॉन्शियस माइंड को, कंफर्ट को। सो, अगर ये इन सब चीजों से रिलेटेड प्रॉब्लम है, then you can make chakra yantra. Now coming to triangle, which I believe everyone knows कि Ketu is the one which signify triangle, triangular form, trikona yantra. तो ट्रायंगल क्या रिप्रेजेंट करता है? ये आप uh, बहुत वेरियस एस्पेक्ट्स दिखाता है, लाइक यूनिवर्स की वेरियस कॉस्मिक एनर्जीज को डिपेंड शो करता है। अब वो ओरिएंटेशन कैसा है ट्रायंगल का, उस पर डिपेंड करता है। If it is a downward triangle, if it is upward triangle. तो जो अपवर्ड ट्रायंगल होता है वो मस्कुलिन एनर्जी को सिग्निफाई uh, करता है, फायर एलिमेंट को शो करता है, and it symbolize Mars and Ketu.
जो कि आपके courage, action, vitality, and it is used for spirituality as well, in order to get energy from cosmos, universe से स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट के लिए जो हम एनर्जी, हमें एनर्जी चाहिए, then we make upward triangle. Downward triangle होता है मेटेरियलिस्टिक डिजायर के लिए, which indicates fire element. No, yeah, so downward triangle is not fire element, it's a water element. ये रिप्रेजेंट करता है फेमिनिन एनर्जी को। So it is in the form of yoni. Downward triangle also represent moon, जो कि आपकी इंट्यूशन, नर्चरिंग और रिसेप्टिविटी को भी मेंशन करता है। कैन एनीवन टेल मी कि अपवर्ड ट्रायंगल स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट के लिए क्यों है और डाउनवर्ड ट्रायंगल मटेरियलिस्टिक डिजायर्स को फुलफिल करने के लिए क्यों है? Anyone?
Upward triangle is sublimation and downward triangle is uh, entanglement into the lower uh, energies.
Okay, if we can connect it from the astrology point of view on that part, what is your say?
I believe uh, that when upward triangle is like we are just getting energy from the space, the way we look at the sky and we just ask for the upliftment of ourselves. And downward is like we are going into the deep desire of the material and just getting involved ourselves in the material world. So we are just getting involved uh, in this, uh, what is that, जैसे पाताल लोक, हमारी डिजायर, रजस्व एलिमेंट हमारा बढ़ जाता है.
Hmm. Hmm.
So it is more with the downward, uh, that represents more uh, the energy, this kind of energy is represented by the downward triangle.
Okay. हाँ, ठीक है। तो कोई भी चार्ट जो होता है, अगर हम इसको देखते हैं, इट लुक्स लाइक दिस। एक सेकेंड, ऐसा होता है ना chart. This is making upward triangle,
Right.
ठीक है। This is for spiritual upliftment. When we, we talk about downward triangles, then we talk about 3, 7, 11.
Upchay Bhava and Trikon, like kind of that fire element.
Yes, correct. And ये जो चीज मेंशन्ड है, ये आपकी मेंशन्ड है, अ, यंत्र चिंतामणि के अंदर। शिव जी ने ये चीज मेंशन की है चार पार्ट में, चार ट्रायंगल्स बनाए उन्होंने। आफ्टर मेंशनिंग द, uh, राशिज, अगर हुआ तो मैं कल कवर करती हूँ ये इस पर्टिकुलर पार्ट को, बट मेरे को लग नहीं रहा था कि ये जरूरी है because it was not for completely astrology point of view, but this is mention जिसमें सिद्ध, साध्य, uh, अर्थ, अरि, so these are the parts which is mention की वो ट्रायंगल्स के अभी हमने सिर्फ दो शेप्स पढ़े हैं, अपवर्ड एंड डाउनवर्ड। यहाँ पे डायरेक्शन लेफ्ट एंड राइट में भी होती है,
Right.
Right? वो specific purpose के लिए होते हैं।
So, uh, we also can we also can say that, uh, upward tri- triangle is 159.
हम्म,
More is the fire element, and it can give us a fame also, and, uh, as in
correct. fame हो, हाँ, सी अब, अ, जब दीपांशु सर ने ट्रायंगल बनाने का रेमेडी दिया था तो उन्होंने उसके कुछ डूज एंड डोंट्स भी मेंशन किए थे कि वो किस तरीके से बना रहे हैं।
right, right,
अच्छा, यंत्र चिंतामणि के अंदर ना शिव जी ने एक और चीज मेंशन की है कि आपको कोई भी, मतलब when you are making any yantra you don't need any specific system. आपका सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज रिक्वायर्ड है, which is complete faith, blind faith on yantra. If there is 1% doubt, तो आप जिस पर्पस से वो यंत्र बना रहे हो उसकी जितने भी इफेक्ट्स हैं वो, अ, नलीफाई नहीं होंगे, बट वो, अ, बोलते हैं ना कि यंत्र बहुत आपको कॉशियसली यूज करना चाहिए, वो एडवर्सली इफेक्ट कर जाता है। तो यंत्र चिंतामणि के अंदर ये मेंशन है कि अगर आप के मन में 1% भी डाउट आ रहा है, आप जिस पर्पस से करो उसका जस्ट उल्टा हो जाएगा।
okay.
So you have to put full faith while drawing any yantra. अब यहाँ पे क्योंकि, अ, सिर्फ शिव पुराण के अंदर अलग यंत्र के बारे में मेंशन किया और हम लोग जो यहाँ पे कवर करने वाले हैं which is Shri यंत्र। श्री यंत्र कवर करने का जो मेन पर्पस था वो ये था कि, अ, all the deities resides in Shri yantra and we all are, uh, worshipping different deities. सबके पास, मैक्सिमम लोगों के पास में मंत्र है और या वो किसी एक स्पेसिफिक डीटी की पूजा करते हैं। So they can use Shri Yantra in order to connect to their own deities, जो भी उनको मंत्र मिला हुआ है, जो भी पर्पस करें। अगर हम सात्विक पूजा की बात करें तो श्री यंत्र के अंदर, अ, वी यूज, अ, लक्ष्मी जी का जो गायत्री मंत्र है, श्री सुक्तम, ठीक है, ललिता सहस्त्र नाम। So there are different kind of स्त्रोत, because स्त्रोत जो होते हैं वो एक तरीके से आप यहाँ पे आपको चैंटिंग, जो चैंटिंग कर रहे हो, it is not mantras, स्त्रोत आर इट्स लाइक आप उनकी गाथा कर रहे हो। कोई भी स्त्रोत जब आप, अ, उसको ट्रांसलेट करके देखोगे तो they are actually describe, describing the beauty and different attributes of the deity. So it will never ever adversely affect the native if they are going for the sattvic puja. Okay,
Ma'am, I have a question.
Yes.
Uh, ma'am, you in your video, uh, when you were talking about, uh, yantras, up, upward triangle और डाउनवर्ड ट्रायंगल जब आप समझा रहे थे, uh, यूट्यूब वीडियो पे, तो आपने बोला था कि, uh, दीपांशु सर ने बोला था कि एक स्टार बनाना जो अपवर्ड ट्रायंगल और लोअर ट्रायंगल का, कॉम्बिनेशन uh, होता है, तो क्या मैम वो बनाना with a dot in a middle, क्या मतलब लोग वो क्यों बनाते हैं?
हम्म। हम्म। हम्म।
आप थोड़ा सा उसके ऊपर एक्सप्लेन कर सकते हो?
तो it is to balance out energy. अब अगर आप सिर्फ, अ, स्पिरिचुअल अपलिफ्टमेंट की बात कर रहे हो तो फिर वो मटेरियलिस्टिक डिजायर या मटेरियल गेन नहीं देगा आपको। जब आप कुंडली देखते हो तो आपको सारे घरों की जरूरत पड़ती है ना, सारे सिग्निफिकेशंस की जरूरत पड़ती है।
हम्म।
ऐसा नहीं है ना कि आप सिर्फ संन्यास ले लोगे या सिर्फ पूजा पाठ करोगे, मटेरियलिस्टिक डिजायर भी होगी, आपका अटैचमेंट भी होगा, राइट?
हम्म।
तो उन्होंने उस एनर्जी को बैलेंस आउट करने के लिए upward, because yin and yang, Shivan Parvati बोला गया है, downward triangle is the form of femininity, feminine energy, upward triangle is the form of fire element और पुरुष जिसे हम कहते हैं पुरुष प्रकृति। बिंदु जो बोला है वो शक्ति है।
अच्छा।
तो यहाँ पे जो, अ, अ, सप्तश्लोकी दुर्गा है वहां पे मेंशन्ड है कि देवी ने बोला है कि वो बिंदु स्वरूपा है।
हम्म।
सो बिंदु स्वरूपा जो भी आप 80% यंत्र देखोगे, फीमेल डीटीज के यंत्रों के अंदर अंदर बिंदु मिलेगी आपको,
हाँ।
मेल डीटीज के यंत्र के अंदर बिंदु नहीं मिलती है, क्योंकि जो शक्ति है, शक्ति स्वरूपा जो बताया है, फेमिनाइन एनर्जी बोला है, because, अ, श्री यंत्र इज त्रिपुर सुंदरी का यंत्र है, राजा राजेश्वरी, अ, देवी ललिता का यंत्र है। तो अब जो त्रिपुर सुंदरी है वो तीनों, अ, जो आपका रजस गुण, तमस गुण और सत्व गुण, वो तीनों को लीड कर रही हैं। So it's like the entire universe is in the form of Shri Yantra.
Okay.
Cosmos का जो ज्योमेट्रिकल फिगर है, it makes Shri Yantra, because वो किसी ने बनाया नहीं है, वो शिव जी ने, it itself it's in the form of, uh, Shakti. शक्ति को शिव ने नहीं बनाया है, Shakti was present there just like Shiva was there. So same way यहाँ पे श्री यंत्र एक ऐसा यंत्र है जिसके लिए आपको साधना के लिए no doubt you would be needing a guide और mentor to tell you what is the right procedure for tantric practices, but to worship any deity you can choose Shri Yantra,
okay.
because Shri यहाँ पे लक्ष्मी जी को नहीं बोला है, श्री यहाँ पे शक्ति को बोला गया है।
We get misguided, हमको एक वो मिसकंसेप्शन रहता है कि जो श्री यंत्र के अंदर, अ, श्री शब्द आता है वो लक्ष्मी जी के लिए यूज हो रहा है, but it, it is the form of Shakti. औरतों के नाम क्या है कि श्रीमती लगता है ना,
हम्म।
सो जो that she is the energy, is in the form of energy, and every deity is in the form of energy. Even we as a soul, we are residing in this body in the form of energy. It is not in a physical form. So when we are worshipping any energy or when we have to take energy, we are worshipping deity in the form of energy. Okay. So now coming to next. <clears throat> अभी तक हमने जो डिस्कस किया ये these are the shapes, astrological significance of these shapes. अब इसमें जो सिंबल होता है स्क्वायर स्टेबिलिटी को, ग्राउंडिंग को, अर्थ एलिमेंट को दिखाता है। Circle infinity, wholeness, it is linked with moon. Triangle represent, uh, I mean, वो, depending on the different orientations, it is, uh, used for masculine energy and, uh, feminine energy. Downward triangle is for Shakti. Hexagonal shape is, uh, symbolized by Mercury. Lotus and petals is Venus. Okay. So now we can start with the first part. I hope you all are having pen and papers with you. सबके पास में pencils हैं, pencil, paper. Okay, so first we have to find out the point, the center point of paper. Use your scale. Scale से जो center point है, मतलब, अ, horizontal और vertical line जहां पे intersect करेंगे, that will be the center point of the page, mid point of the page. Find out the center of the page. Center मिलने के बाद में स्केल पे 11.3 सेंटीमीटर का कंपास से वो करना है आपको, मतलब you have to take radius of 11.3 centimetre and from that center make a circle. Okay, अगर ये पेज है ना पूरा लाइक this, ये पूरा पेज है, आपको सेंटर पॉइंट निकालना है, ठीक है। अभी सेंटर पॉइंट कैसे निकलेगा? इस तरीके से कंप्लीट लाइन लेना है, प्लस तरीके से, जहाँ पे इंटरसेक्ट करेगा, मतलब ये पूरे पेज का लेंथ का मिड पॉइंट और इसकी चौड़ाई का मिड पॉइंट वहाँ पे इंटरसेक्ट करेगा, वो आपका पेज का सेंटर हो गया।
Uh, Ojaswini, can you please uh, elaborate how to make the lines horizontal and vertically? I missed that.
Okay, सो मैं आपको शेयर करके बता देती हूँ स्क्रीन, एक second. Okay, this is paper, right? इस तरीके से पेपर है आपका। पहले इसका लेंथ देखो कितना है पेपर का, ठीक है। Suppose it is 8 and it is 6, तो 8 का हाफ कितना हुआ? 4। तो यानी 4 यहाँ पे होगा, 4 यहाँ पे होगा, यहाँ पे 3 होगा, यहाँ पे 3 होगा।
Absolutely.
सो ये वाला जो पॉइंट है, this is the centre.
Right.
समझ में आ गया?
Yes.
पहले लेंथ देखो, पेपर का लेंथ कितना है, लेंथ और ब्रेड्थ कितना है, और उसका मिड पॉइंट वहाँ पे आप, अ, मार्क कर दो जो मिड पॉइंट है, या एकदम लाइटली लाइन बनाना है, इस तरीके से प्लस का साइन बनाना है, and then you will find the centre of the page. जिस जिसका हो गया प्लीज मुझे बता दो एक बारी, किस किस का नहीं हुआ अभी। ओके, you made निकी का बन गया सर्कल, ठीक है, alright. Step 1 is to find the centre.
Step two, make a circle 11.3 centimetre.
Excuse me, ma'am.
हाँ जी भानु सर बताइए।
Uh, like this?
मुझे तो दिख भी नहीं पा रहा, एक सेकेंड, इसको मैं पहले क्लोज कर देती हूँ, रुको। हाँ ठीक है, बट आपने पता है क्या किया है, बहुत डार्क कर लिया है। मेरे को लग रहा है पेपर का वो, अ, छोटा रह गया है, बड़ा पेपर लेना चाहिए था, है ना?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. This is the A, A4 size.
तब हाँ, ए, ए फोर की जगह ए थ्री लेना चाहिए था। I am So sorry.
Yes, ma'am. No worries, ma'am.
<laughs> कोई बात नहीं, आ, अभी
Because you have mentioned on the, uh, requirement, you mentioned on the A4 size, so that's why I have
हाँ वो एकदम दिमाग से निकल गया, वो लिखना ए फोर ए थ्री था बट वो ए फोर हो गया।
no worries, ma'am.
Anyways कोई नहीं, अभी, अभी एटलीस्ट, अ, स्टेप्स नोट कर लो, ठीक है ना।
Yes.
ए थ्री आ जाएगा तो ए थ्री भी ड्रॉ कर लेना, ठीक है। तो पहला स्टेप तो ये, और दूसरी चीज आपने बहुत डार्क बनाया है लाइन सर्कल, ये पूरा रब करना पड़ेगा, फिर पीछे से इम्प्रिंट आएगा।
Okay, ma'am.
तो सब लोगों को जो पेंसिल है वो बहुत लाइटली होल्ड करनी है हाथ में। जब आप पेंसिल को बहुत लाइटली होल्ड करते हो तो उसका प्रेशर नहीं पड़ेगा पेज पे। तो जैसे हम पहले छापते थे ना पेंसिल से, तो वो वैसा निशान नहीं आएगा।
Done, ma'am.
तो एकदम लाइटली पकड़ना है, ठीक है। अब वो लाइटली पकड़ के पहला स्टेप हो गया पेज का सेंटर फाइंड करना। दूसरा स्टेप है 11.3 सेंटीमीटर का सर्कल ड्रॉ करना। लाइक like, अगर पेज पे बता देते हैं तो if this is the circle और यहाँ से ये आपका रेडियस है, तो ये आपकी 11.3 सेंटीमीटर होनी चाहिए। इसके बाद हमें लेना है डायगोनल। तो बेसिकली क्योंकि अभी आपने सर्कल बनाया तो ये पूरा ऐसे होगा, इस तरीके से होगा।
डायगोनल बनानी आती है? डायगोनल कैसे निकालते हैं? यहाँ पे कंपास रखना है इस जगह पे, पेंसिल डालनी है कंपास के अंदर और यहाँ पे मार्क करना है। जैसे सपोज हम यहाँ से अगर सर्कल बनाएँगे तो सर्कल का छोटा सा आर्क हमें यहाँ पे मार्क करना है। अभी इसे हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं है, ठीक है। दूसरा मार्क हमें यहाँ पे सेंटर पे रखना है और ये इस तरीके से मार्क करना है। मतलब अगर, अगर हम ये इस पर्टिकुलर पॉइंट को सर्कल बना के रखते हैं, मैं बता देती हूँ आपको, अगर हम यहाँ इस, इस पर्टिकुलर पॉइंट को सर्कल बनाएँगे, अगर हम इसे सर्कल बनाएँगे, यहाँ से सर्कल बनाते हैं तो ये कुछ इस तरीके से बनेगा। हमें पूरा सर्कल नहीं ड्रॉ करना है, हमें सिर्फ इतना ही पोर्शन ड्रॉ करना है, इतना। और सेम वे हमें ये प्रोसेस रिपीट करना है इस पॉइंट पे, तो ये इस तरीके का सर्कल बन जाएगा, लाइक this. अब ये जो, ये वाला जो पॉइंट है ना जहाँ इंटरसेक्ट किया दिस, यहाँ से आपको डायगोनल मिल जाएगी। डायगोनल हम बना रहे हैं स्क्वायर बनाने के लिए। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? अनम्यूट कर लो प्लीज सब लोग, मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि आप लोगों को समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है। ठीक है everyone,
Now we have to draw a square outside the circle.
हाँ हमें डायगोनल लेने हैं, हमें, हमें इस तरीके से दो डायगोनल मिल जाएँगे, ये देखो ऐसे, ठीक है, मिल गया।
Sorry to interrupt, I think Sapna ji को आपका स्क्रीन शेयर नहीं हो रहा है।
Right.
सपना जी को, अ,
Not able to.
हो गया। सपना जी घर आसपास कोई है, अ, बच्चा है आपके पास में जो ये देख के बता दे? I think उनको, अ, फोन यूज करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, टेक से भी नहीं है। ठीक है, सपना जी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, सपना जी के साथ में थोड़ी सी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। <laughs> ठीक है, कोई बात नहीं, आप अनम्यूट करो पहले। आप जब तक बोलोगे नहीं, टाइप करोगे तो मुझे समझ में नहीं आएगा ना। अच्छा, आपके पास में पेपर है सपना जी? देखो ये अब जो दूसरा ऑप्शन है ना सेंटर निकालने का, वो ये है। ऐसा हमने पेपर लिया, हल्का सा क्रीज कर लिया, ये हो गया इसका वन सेकेंड पार्ट। ठीक है, आधा हो गया, ये पूरे का हमने आधे में डिवाइड कर लिया। तीसरा ऑप्शन है पेपर का सेंटर निकालने का, मतलब ये पेपर का सेंटर निकालने का, अगर कंपास नहीं है तो, स्केल नहीं है तो। अब हमने ये चौथी बार फोल्ड मारा है, मतलब दूसरी बार दूसरी साइड से, जैसे हम पर्ची फोल्ड करते हैं ना, पहले हमने ये बड़ा फोल्ड लिया, फिर छोटा फोल्ड लिया। अब ये वाला जो पॉइंट है जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है लाइन, ये आपका सेंटर है। ठीक है सपना जी, ओके, यहाँ तक हो गया। अब कंपास यूज करना है, प्रकाल, कोई अपना प्रकाल दिखाना यहाँ पे किस तरीके से होता है प्रकाल। ये प्रकाल है, ठीक है, ज्योमेट्रिक बॉक्स में आता है, इसमें पेंसिल डालना है। अब जहाँ पे जो पॉइंट था, जहाँ इंटरसेक्शन हो रहा है पेपर में, यहाँ पे आपको इसका जो निब का पॉइंट है वो रखना है और स्केल लगा के 11.3 सेंटीमीटर से इतना रेडियस लेके उससे सर्कल बना लेना है। ठीक है, डन। आज मुझे लग रहा है स्कूल में हमारे आर्ट टीचर को कितना टफ लगता होगा <laughs> जब सिखाते होंगे। <laughs> ओके, हो गया, यहाँ तक हो गया, ठीक है। अब हमें डायगोनल बनाना है। डायगोनल जो कि <clears throat> अ, जो तिरछी लाइनें होती है ना, क्रॉस के फॉर्म में जो लाइन होती है, हमें वो बनानी है। और ये हम बनाएँगे कंपास से। हमें ये स्केल नहीं यूज करना है बनाने के लिए, मतलब स्केल हम बाद में यूज करेंगे, पहले हमें पॉइंट्स लेना है कि वो कौन से पॉइंट्स पे हमें डायगोनल काटना है। ठीक है, तो यहाँ तक तो आपने कर लिया है शायद, if I am not wrong.
हरे कृष्ण। अब देखो आपने ऐसे सर्कल, हो गया, ये आपका पेज है, आपने इसमें इस तरीके से सर्कल, सॉरी, यहाँ तक का प्रोसेस आपका हो गया पूरा, है ना। अब इसके अंदर इस तरीके से दो लाइनें होंगी, ठीक है। ये सबके पास बन गया है फिगर अभी, ठीक है। सपना जी आपके पास भी बन गया ना। अब भूल जाओ कि आपने ऐसा कुछ बनाया है। अब आपको क्या करना है, अब आपको इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, यहाँ पे, यहाँ पे आपको अपना कंपास रखना है। अब यहाँ से जैसे हम सर्कल बनाते हैं ना, तो वो सर्कल के लिए आपको पेंसिल यहाँ पे रखनी है इस जगह पे। कल मैं भी साथ में बनाऊंगी आपके। इतना रेडियस लेना है, मतलब इसका आधा रेडियस लेना है। अब ये जो बनेगा ये ऐसा बनेगा, देखो
Uh, sorry, ma'am, interrupt you. It's, it should be 11.3.
11.3, yes, I mean the entire circle is 11.3। हम जो दूसरा बना रहे हैं ना, ये हम आर्क लेने के लिए, डायगोनल की आर्क लेने के लिए बना रहे हैं।
Angular division is also 11.3.
एक ही सर्कल है 11.3 का, जो सेंटर का सर्कल है। हमने जो दूसरा साइड में बनाना है वो सर्कल नहीं बनाना है पूरा, सर्कल का एक छोटा सा पार्ट जिसे हम आर्क कहते हैं। अगर ये सर्कल है, इस सर्कल के इतने पार्ट को हम आर्क कहेंगे। हमें ये आर्क लेना है इस सर्कल से, और ये सर्कल ड्रॉ होगा इस बिंदु से, सेंटर पॉइंट ये रखना है, ठीक है। तो आपके पेपर पर सिर्फ इतनी ही लाइन दिखनी चाहिए, ये बाकी का नहीं दिखना चाहिए। और लाइट पेंसिल से बनाना है, लाइक this, ठीक है। अब जैसे हमने यहाँ पे पॉइंट लिया था सेंटर बनाने के लिए, ये सर्कल के लिए, यहां से ये आर्क लेने के लिए, अब ये वाला पॉइंट लेना है ये वाली आर्क बनाने के लिए। ये देखो डार्क हो गया ना यहाँ से, ये मैंने कर दिया, आप लोग डार्क मत करना। अब ये, ये देखो ऐसा देखिएगा को, एक तो ये वाला जो पॉइंट है ना, एक second, this, this need to be done here too, यहाँ पे भी होगा ये दूसरी जगह। मतलब जब ये पॉइंट मिल जाएगा आपको, फिर आपको सेम चीज यहाँ रिपीट करनी है ये वाले पॉइंट से।
It has to be like this. Can you see?
एक सेकेंड, क्लोज विंडो, ये मुझे ठीक है। ये तो आपने एक सर्कल बना लिया, मुझे आर्क नहीं दिख रहा, ऊपर आर्क दिख रहा है, हाँ दिख गया, करेक्ट।
ये, ये these.
अब सेम वे, हाँ ठीक है, वो आपको चारों कॉर्नर्स पे आर्क बनाना है। अब इसको ज्वाइन कर दो, it will be like diagonals.
Okay. Diagonal lines we have to make. Two diagonal lines that has to cross the center.
हाँ डायगोनल लाइन बनानी है आपको, correct, हाँ ठीक है।
Right.
सपना जी हो गया यहाँ तक, डायग-, अ, समझ में आ गया डायगोनल लाइन कैसे बनानी है आपको? But still I am again requesting कि बहुत लाइट पेंसिल यूज करना, उसको बहुत ज्यादा प्रेशर के साथ दबा के नहीं बनाना है।
मनोहर।
स्टेप वन हो गया, स्टेप टू हो गया, स्टेप थ्री है टू मेक डायगोनल्स। अब ये पूरा आपके पेज पे ऐसा कुछ होगा, मैं बना के दिखा रही हूँ, ठीक है।
ठीक है, देखिए मैंने स्क्रीन शेयर किया है, एक बार ये चेक करो। इस इतना I am not able to see the white board of your screen. ओ, बाकी लोगों को भी नहीं दिख रहा है क्या white board?
No, it is visible for me.
हाँ,
It is visible for me. I can see that.
okay, और किसको नहीं विजिबल है? आप, अ, स्टिल not visible. Okay, मैं फिर से इसको, मैं काम करती हूँ, मैं इसको ना पेंट में बना देती हूँ फिर from starting. Okay wait, screen, okay ये दिख रहा है, पेंट वाला स्क्रीन दिख रहा है आप लोगों को? I hope.
Yes, it's now visible.
ठीक है, ये दिख रहा है सचिन सर?
हाँ, now it's visible.
ठीक है, तो देखो पेपर का अभी पेपर के ऊपर जो हमारा ड्रॉ हुआ ना, सपोज this is paper, ठीक है, तो पेपर के अंदर एक सर्कल होगा लाइक this, और इस तरीके से दो लाइन होंगी, और ये हमारे डायगोनल ना ऐसे लिया होगा। तो अभी इतना बन गया होगा, है ना। ये जो डायगोनल है ना, ये हमें इससे नहीं कनेक्ट करना है, ये इस तरीके से, एक सेकेंड, यहां तक बन गया, इस तरीके से हो गए ये।
Yes ma'am.
सबका हो गया?
Yes ma'am.
सपना? ठीक है।
Yes ma'am.
अब हमें चार पॉइंट्स मिल गए हैं, एक ये, एक ये, ये इस तरीके से हम इसको बना सकते हैं स्क्वायर। एक सेकेंड, अब आपको एक स्क्वायर का पॉइंट मिल गया कि स्क्वायर आपको कहाँ से, और ये सिक्सटीन का है शायद, सिक्सटीन यहां तक बन गया। अभी फटाफट से स्क्वायर भी बना लो, और ये बनेगा सिक्सटीन बाय सिक्सटीन सेंटीमीटर का। This should be sixteen centimeter, this as well sixteen centimeter. और यहां से जो यहां तक का डिफरेंस है this is eight. तो हमारा प्रोग्रेस कहाँ तक हो गया? हमने सर्कल बना लिया, डायगोनल बना लिया, स्क्वायर बना लिया,
Yes ma'am.
सबका हो गया ये।
Yes, it's done.
Square तक सब लोग पहुँच गए ना?
जी जी।
ओके, अब स्क्वायर के बाद में आपको स्केल से मार्किंग करनी है स्क्वायर वाली लाइन पे। जो हमने स्क्वायर सेलेक्ट किया है ना 16 सेंटीमीटर का लाइन, उस पे स्केल रखो। स्केल रख के 4 सेंटीमीटर पे एक पॉइंट करना है, 6 पे एक पॉइंट करना है, अ, 10 पे एक पॉइंट करना है, 12 पे एक पॉइंट करना है, और 8 तो बीच में मिड में है ही। ठीक है, अभी for example let me just show it here. नहीं, इस पे तो नहीं साफ आएगा, इस पे दिखा देते हैं व्हाइट बोर्ड पे। You got a square, ठीक है, and this square is in circle, और ये स्क्वायर ऑलरेडी इस तरीके से डिवाइडेड है। ठीक है, यहाँ तक तो हमारे पास एक फिगर आ गया। अब ये जो है ये 16 सेंटीमीटर का है, ठीक है ना, this is complete 16 centimetre का। हमें करनी है मार्किंग, जैसे ये 1 से 16 है ना, स्केल, स्केल लगाया 1 से 16 है, तो ये हमें 4 पे मार्क करना है, ठीक है, फिर हमें 6 पे मार्क करना है, 8 पे तो ये इंटरसेक्ट कर ही रहा है, उसके बाद हमें ये, अ, 10 पे मार्क करना है, और फिर हमें ये मार्क करना है 12 पे। ये हमको चारों लाइंस पे मार्किंग करनी है। सपना जी स्क्रीन विजिबल है? सपना जी नहीं है, ठीक है, मैं पेंट में ही करती हूँ फिर एक बार। Stop presenting, share screen, paint. Okay, एक बार चेक करो ये पेंट वाला स्क्रीन विजिबल है क्या? जूम। सपना जी एक बार कंफर्म करो ये, ये, अ, ये वाला स्क्रीन विजिबल है? सचिन सर एक बार पूछ के मेरे को बता दीजिए, क्योंकि I can see chat open करना है। ठीक है, ये विजिबल है, All right.
Yeah, visible.
इसको हम एक बार इरेज कर देते हैं पूरा, न्यू ठीक है, परफेक्ट। अब हमारे पास देखो एक स्क्वायर आ गया ऐसे करके अंदर का, जो कि 16 सेंटीमीटर का है।
ये आ गया आपका सिक्सटीन सेंटीमीटर, यहाँ से लेके वन से लेके यहाँ तक, ये वन है और ये है सिक्सटीन, ठीक है। अब यहाँ पे आपको स्केल रखना है, स्केल से आपको करनी है मार्किंग, चारों लाइन पे, चारों दिशाओं में करनी है। अभी चारों दिशाओं में मार्किंग करनी है, एक तो आपको चार सेंटीमीटर पे करना है, ठीक है। आठ पे तो ये डिवाइड होगा ही, क्योंकि हमने ऑलरेडी यहाँ पे इसको इंटरसेक्ट कर रखा है, तो सोलह का आधा आठ हुआ, तो आठ पे तो ऑलरेडी डिवाइड हो रखा है इस तरीके से। तो ये वाला जो पॉइंट है ये तो आठ का पॉइंट है, एट, ठीक है। चार और आठ के बीच में हमें छह पे भी मार्किंग करनी है। आठ से यहाँ पे जो दस सेंटीमीटर है यहाँ पे मार्किंग करना है, और उसके बाद हमें करना है बारह पे मार्किंग। अगर आप देखोगे तो इसमें दो दो का अंतर आ रहा है, फोर से सिक्स टू सेंटीमीटर, सिक्स से एट टू सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर, ठीक है। अब मेरी राइटिंग गंदी होती जा रही है, बट I hope समझ में आ गया। आ गया समझ में <coughs> सपना जी? बाकी किसी को भी <coughs> अगर नहीं आ रहा है तो प्लीज टेल मी। आपको ये पॉइंट्स मार्क करने हैं और ये पॉइंट्स आपको चारों दिशाओं में मार्क करने हैं, ठीक है, इस तरीके से। इसके बाद होगा जादू, हमें भूपुर की दिशाएँ मिल जाएँगी, ठीक। अब जब इतना कर लो ना, तो ऊपर इसके बाहर सर्कल भी बन रहा है इस तरीके से। सॉरी पेन से मैं एकदम सर्कल नहीं बना पा रही हूँ अच्छे से, बट स्टिल सर्कल जैसा होगा बाहर ऐसे, है ना। तो ये जो चार है ना, जहाँ चार है, जहाँ पे आपने चार की मार्किंग की है और जहाँ पे हमने बारह की मार्किंग की है, इसको आप ऐसे करके ज्वाइन कर देना सर्कल पे। और इसका जो डिस्टेंस होना चाहिए इतना, इस, इस लाइन का डिस्टेंस ये होना चाहिए टू पॉइंट सिक्स। ये लिख लो पॉइंट, क्योंकि, अ, मीटिंग क्लोज हो जाएगी नहीं तो थोड़ी बहुत देर में।
आधा घंटा रह गया, यहाँ तक हो गया। I know I am going fast. तो ये इस तरीके से आखिरी वाली जो लाइन है ना, या ऐसे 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 इस तरीके से बन जाएगा चारों दिशाओं। अभी कुछ ज्वाइन नहीं करना है आपको, सिर्फ ये वाली लाइन बनानी है और ये 2.6 आनी चाहिए चार, चारों डायरेक्शन के अंदर। ये भी 2.6 होनी चाहिए, ये भी 2.6 होनी चाहिए। हाँ प्लीज अनम्यूट करके पूछ लो अगर कुछ भी डाउट आ रहा है तो, मतलब I, I should not feel कि I am talking to myself. Deepti ma'am last point on one time और ओके। सो युवांक, <clears throat> हमारे पास स्क्वायर आ गया है, ठीक है। अभी स्क्वायर 1 से लेके 16 सेंटीमीटर का है, मतलब उसका जो लाइन है स्क्वायर का, it is 1 to 16 centimetre. हमें मार्किंग करनी है दो-दो सेंटीमीटर के डिफरेंस में फ्रॉम the mid point. मतलब it's like अगर आप इस पे स्केल रखते हो ना, तो 4 सेंटीमीटर पे एक मार्क करना है एक पॉइंट, दूसरा पॉइंट मार्क करना है 6 सेंटीमीटर पे, आठ, अ, 8 सेंटीमीटर पे ऑलरेडी लाइन इंटरसेक्ट कर रही है, 10 सेंटीमीटर पे एक मार्क करना और एक करना है 12 सेंटीमीटर पे। तो 4 6 8 10 12 के बीच में दो-दो सेंटीमीटर का डिफरेंस हो गया। यहाँ तक समझ में आ गया? ठीक है। अब जो 4 है, जहाँ पे 4 लिखा और जहाँ पे 12 लिखा है, वहाँ से जो सर्कल की आर्क है आपको स्ट्रेट लाइन खींचनी है। Like if this is a circle, see square के बाहर एक सर्कल भी है। अब वो सर्कल की आर्क से जहाँ पे 4 सेंटीमीटर का पॉइंट है एंड 12 सेंटीमीटर का पॉइंट है, उसको आपको ज्वाइन करना है। आर्क पे आपको एक छोटी सी लाइन बनानी है और ये लाइन का जो मेजरमेंट होगा ये 2.6 सेंटीमीटर का आएगा। चेक करके बताओ,
Ma'am, it can be possible, uh, जो हमने स्टार्टिंग में आपने, uh, एक ड्रॉ करके दिखाया था व्हाइट बोर्ड पे, very first, uh, for the beginning, क्या आप जो आप हमें समझाना चाह रहे हैं, क्या व्हाइट बोर्ड के ऊपर प्रॉपर वैसे ही ड्रॉ हो जाएगा?
मैं सब बता दूँगी। मैं व्हाइट बोर्ड तो नहीं है, I, I will do one thing in the next class, I will join from mobile phone, क्योंकि लैपटॉप से तो, मोबाइल मतलब कैमरा नीचे नहीं आ पाएगा ना। I join from mobile phone and I draw along with you, उससे आपको इजी हो जाएगा समझना।
आपको ना वो कोई इतना, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि इतना अपन उसी में जाए, मैं तो ये बोल रहा हूँ अभी आपने थोड़ा टाइम पहले ना, इससे पहले आप ड्रॉ कर रहे थे, स्क्वायर बनाया, उसको हमने 11.3 डिमेंशंस के ऊपर कट किया, तो आप अभी वैसे दिखा रहे थे, तो वो क्या है, अगर वैसा सीक्वेंस ही हमारे सामने चलता रहेगा तो it can be more comfortable and convenient on.
हम्म। Okay, so you mean to say I can make it on slide.
Not, not mean to say slide. अभी, अभी आपने क्या बनाया था स्टार्टिंग में, 11.3 का आपने पेपर को सेंटर ले लिया, 11 पॉइंट
हमने सेंटर लिया, 11.3 का रेडियस लिया और सर्कल बना लिया।
सर्कल बना लिया, सर्कल के
Sorry to cut you between. Actually, what I can receive, वो कहना चाह रहे हैं कि आप सिमिलरली पेपर पे सेम वैसे ही बनाए जहाँ जैसे आप हमें बोल रहे हैं।
यस, तो वो क्या है, मोर कन्वीनियंट, मोर कन्वीनियंट रहेगा हमें उसको समझने में।
वही मैंने बोला भानु जी को। हाँ हाँ, मैं वही बोल रही हूँ आपको भानु जी कि मैं कैमरे से ज्वाइन करती हूँ, मोबाइल से भी ज्वाइन करूँगी।
अभी क्या है वो पार्ट कट हो रहा है,
मोबाइल को आप फोन को हैंड कर, आप हाथ में होल्ड कर सकते हो, है ना। अभी मैं लैपटॉप से हूँ, तो जब मैं मोबाइल से ज्वाइन करूँगी I will make along with you. तो आज हम बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स स्टेप्स पे नहीं जाएँगे, क्योंकि जो अंदर का सर्कल है, अंदर जो हम श्री चक्र बनाएँगे, it is more complex and required lot of focus. हम अभी बाहर का पोर्शन हमने एक सर्कल बना करके हमको एक स्क्वायर मिल गया जिसे हम भोपुर कहते हैं। भोपुर का हमको डायगोनल मिल गया, अ, भोपुर का, अ, इट्स लाइक वेट, सो अभी आपके पेपर पे देखो इतना पोर्शन बन चुका होगा। मैं <coughs> सॉरी,
ये लेट से ये हमारा एक प्लेन पेपर है,
ये हमारा नहीं, ये हमारा स्क्वायर है जो हमने स्क्वायर अंदर बना लिया है।
ओके,
ठीक है, अंदर स्क्वायर मिल गया ना आपको।
मैं वही बोल रहा था मैम, अंदर स्क्वायर की कोई इश्यू नहीं है, आप इसको यूँ मानकर चलिए ये हमारा एक प्लेन पेपर है, हमने इसको सेंटर लिया, हमने स्क्वायर कट किया, वो एकदम हम अगर फिजिकली अब हम इसी डायरेक्शन में देखेंगे ना तो हमें ज्यादा समझ में भी आएगा, और मे बी फ्यूचर में अब मैंने क्या, अब जैसे मेरे को डायमेंशंस नोट करनी है तो वो मैं उसी पॉइंट के ऊपर ही जाकर डायमेंशंस नोट कर लूँगा कि इसका 4 6 8 10 12 का ही ये होना चाहिए।
ठीक है, हाँ, हम्म,
तो भले मैं एक बार रफ बनाऊँ, उसके बाद प्रैक्टिस में मैं एग्जैक्टली ऐसे बनाता जाऊँ।
एक काम करते हैं <clears throat> इन that case, अ, हम कल ए थ्री साइज शीट पे क्योंकि छोटी शीट है, ए थ्री शीट पे हम लोग दोबारा स्टार्ट करते हैं, आपका रिपीट हो जाएगा एंड साथ साथ मैं भी बना लूँगी, तो वो कहीं पे भी मिस्टेक होगा तो वहीं पे मैं रब करके आपको दिखा दूँगी।
जी, क्योंकि अभी मैंने सीट अरेंज कर लिया है, विद इन फाइव टेन मिनट्स I will be yes.
Will it work? uh जाएगी। हाँ, एक एक्स्ट्रा शीट मंगा लेना, लेकिन
तो वो मैंने पंद्रह बीस मंगवाई है।
पंद्रह बीस मंगा लिए, वेरी नाइस। <laughs> ठीक है, ठीक है। सो ऐसा कर लेंगे हम, कल हम इसको फ्रेश से स्टार्ट कर लेंगे। अभी हम जो बेसिक पॉइंट्स हैं जिन लोगों का कंटिन्यू हो रहा है वो आगे पॉइंट कर लेते हैं, तो आप इसका नोट बना लो, लेकिन मीनवाइल मतलब you can make a note of it dimensions का, तो, तो आप घर पे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं if you are making it. ठीक है। सो फर्स्ट स्टेप था 11.3 to find a centre of paper.
Ma'am एक चीज और पूछ रहा था, आपने इसमें स्पेसिफिक मेंशन किया 200 जीएसएम पेपर।
उसका रीजन ये था कि जब हम पेंसिल यूज करते हैं ना, जैसे आपने पहला सर्कल बनाया, बहुत प्रेशर डाल करके पेंसिल लगाया, तो पेपर खराब हो जाता है।
ओके,
जब आप पेंट करोगे, पेंटिंग के टाइम पे आप जो भी कलर यूज करोगे उससे क्या पेपर गलता है जब भी आप कोई कलर यूज करते हो, तो आपके यंत्र की क्वालिटी खराब ना हो, इसलिए मैंने 200 जीएसएम पेपर बोला।
ओके, ओके,
अगर नॉर्मल ड्रॉ करना सीखना है वो तो हम, अ, रजिस्टर के पेपर पे भी ड्रॉ कर लेंगे, it's not a problem. But अगर आप उसको आगे पेंट करने के पर्पज से बना रहे हैं कि पेंट करना है, you have to install it in your home, तो इंस्टॉलेशन के पर्पज से बेटर है कि आप एक अच्छी क्वालिटी का बनाओ। ठीक है। सो 200 जीएसएम पेपर के ऊपर, अ, वाटर कलर भी हो जाता है और एक्रिलिक कलर भी हो जाता है, पेपर गलेगा नहीं उससे अगर कोई वाटर कलर यूज कर रहा है। बट अगर, अ, if you are new to, uh, like water colour liquid colours में, तो I would suggest कि आप स्केच पेन यूज करना,
नहीं मैम, राइट now मेरे पास ये वाले हैं स्ट्रगलर्स के।
पेंसिल कलर्स, ठीक है, ये भी यूज कर सकते हो, ठीक है ना। सो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अ, जिसमें भी कंफर्टेबल हो, मतलब कुछ लोग क्रिएटिव होते हैं, बचपन में क्रिएटिव होते हैं फिर छोड़ देते हैं, तो उनके लिए एक प्रैक्टिस हो जाएगी टू यूज कलर्स, ठीक है। I believe every child love to paint when they are in their KGs, LKG, UKG, बहुत पसंद है colours.
शायद।
So it's like, uh, living your childhood once again. <laughs> नहीं तो आजकल कौन पेंट करता है अभी। <laughs> ठीक है, अभी I don't, I, I believe कि इतने टाइम पीरियड में जब से हमने ड्रॉ किया, इस टाइम पे आपके दिमाग में कोई और थॉट नहीं चल रहा होगा अपार्ट फ्रॉम कि कोई पॉइंट मिस ना हो जाए।
वैसे अनफॉर्चुनेटली मैम मैंने एक पंद्रह बीस दिन पहले, एक महीना पहले मैंने अमेज़न से एक बुक मंगवाया, यंत्रास बने हुए होते हैं और उसको स्केचेस करो।
हाँ, हाँ।
तो इन द मीन टाइम आपका ये निकला कोर्स, तो मैंने बोला <laughs> अब इसको
<laughs> बनाना सीख लेते हैं। लेकिन वो बनाने में जैसा दिखता है ना यंत्र, मतलब if I share my experience, I guess मैंने यूट्यूब पे भी शेयर किया था, जब फर्स्ट टाइम मैंने ड्रॉ किया था वो देखने बहुत आसान था। Colouring is always easy, but dimensions लेना, डायमेंशंस लेकर के एक एक पॉइंट। अब यहाँ पे हमने तीन छोटे से स्टेप किए और वो तीन छोटे से स्टेप में कितनी सारी कंफ्यूजन हो गई कि कितना सेंटीमीटर का लेना है, कहाँ पे आर्क बनानी है, किस तरीके से स्क्वायर क्रिएट करना है, फिर कहाँ पे मार्किंग करनी है। ठीक है, so that's how yantra is made. क्योंकि वहाँ पे आप जब इंटरनल डायग्राम वो ट्रायंगल्स बनाओगे, जो सोलह ट्रायंगल्स बनाओगे, आपका इस प्रोसेस में से कहीं पे भी एक मिलीमीटर का भी थोड़ा सा भी डिफरेंस हो गया ना, तो आपके आगे चल के ट्रायंगल प्रॉपर शेप में नहीं आएँगे। इसीलिए यहाँ पे स्पेसिफिक डायमेंशंस दी गई है ताकि अंदर आप जब ड्रॉ कर रहे हो तो आप जब ट्रायंगल्स ड्रॉ करोगे, अ, आपके जो अपवर्ड एंड डाउनवर्ड ट्रायंगल्स हैं, चार अ, और पाँच, तो वहाँ पे आपका इंटरसेक्शन में प्रॉब्लम ना आए, बोलो कि पॉइंट नहीं मिल रहा है, ये तो सही नहीं बन रहा है, फिर प्रोसेस पूरा दोबारा रिपीट करना पड़ेगा। That is why I am trying कि धीरे धीरे हम लोग स्लोली चले, इसीलिए मैंने कलरिंग पार्ट इंक्लूड नहीं किया था, क्योंकि मुझे पता था कि ड्राइंग में टाइम लगने वाला है एंड ये आपका फर्स्ट एक्सपीरियंस है ड्रॉ करने का, तो, तो definitely it will take some time and you are not use to with pen and pencil. ठीक है, सो आज के अ, अभी तक जो हमने चीजें शेयर की रिगार्डिंग यंत्र, और कोई doubt apart from drawing? Drawing तो will start again. Anyone?
Yeah.
Anita ji, Brahma sir, Nikki ma'am, कोई भी question regarding the today's theoretical part, क्या हमें क्लियर हो गया है?
Yeah. Uh, Just Ji, that is my uh, issue. Actually, I missed uh, 15 minutes prior the session because I thought it will start at 1. So that was a little confusion.
हाँ,
So I think I have not uh, joined it earlier.
अच्छा,
So I missed the few minutes.
आप शाम को ज्वाइन कर लेना, will repeat this.
All right. Thank you.
ठीक है, अगर, अगर टाइम हो शाम में कि साथ में ड्रॉ करना इतना ही portion A three sheet, A three size sheet आ जाए तो शाम को ज्वाइन कर लेना। और शाम को I will make sure that I will draw along.
That, and uh, all right. And uh, can you please share the link for the evening class too?
Sure, I I I share the link in the group. ठीक है, All right Anita ma'am, I hope अभी तक के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए हैं जहाँ तक हमने डिस्कस किया है।
All right. Thank you.
Thank you रमा मैम।
जी हाँ, काफी काफी हो गए हैं और होपफुली मैं कोशिश करूंगी शाम को फिर से अटेंड कर लूं ताकि मेरे को और क्लियर हो जाए।
चलेगा तो वो हाँ ठीक है, रिवीजन भी हो जाएगा और, uh, I draw along with you, ठीक है ना?
ये
Thank you ma'am, thank you so much.
All right Anita ma'am, thank you, thank you for joining.
Okay.
Okay, anybody else, any other question?
Ma'am मैं एक पूछूं?
हाँ बताइए सर।
मैम मैं ये पूछ रहा था, ये जो यंत्र है, ये यंत्र एक ही टाइप का होगा जो हमने ड्रॉ किया।
हम्म,
अब जैसे उसमें कई बार हम बोलते हैं श्री यंत्र है, मरकरी यंत्र है या सन यंत्र है, तो वो इसके अंदर के पैरामीटर्स चेंज होते जाएंगे, but dimensions should be the same every time.
Okay, so जब भी हम कोई भी यंत्र बनाते हैं, जितने भी यंत्र के अंदर स्क्वायर फॉर्म हो रहा है, भोपुर जहां बनना है, जो हम आउटर डायमेंशंस की बात कर रहे हैं, इट विल रिमेन सेम।
उसको मैम क्या बोलते हैं? भोपू,
भोपुर,
भोपुर।
भोपुर बोलते हैं जो स्क्वायर फॉर्म है ना, भोपुरम और भोपुर,
Okay
which represent sun. Okay Rama ma'am, you can join in the evening.
okay
So उसको वो, uh, that, uh, symbolize सन, और sun is use for protection.
Okay
आप जब कोई भी काम शुरू करते हो तो आपको पहले उसका प्रोटेक्शन लेना होता है। सो, जब हम, uh, फर्स्ट भोपुर बनाते हैं ना, तो अभी जब, uh, कल का क्लास होगा, जब हमारा इतना पार्ट बन जाएगा कि हम भोपुर, uh, और सर्कल अंदर इंटरनल दो जो दो सर्कल है वो कर लेंगे, तो I will explain you कि किस डायरेक्शन में कौन सा डीटी होता है, किस पर्टिकुलर, अ, पॉइंट पे आपको किसको रिम-, याद करना है। मतलब अगर आप वर्शिप भी नहीं कर रहे हो ना, अगर आप इंटेंशन भी यूनिवर्स में छोड़ रहे हो कि that you are recalling, the moment this Bhopur will complete all the deities, जो कि आपकी डायरेक्शन के जो हमारे, अ, दिशाओं के देवता हैं, वो आकर के अपनी प्लेस पे बैठ जाते हैं प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। उसके बाद में मतलब जब बिंदु बनती है, बिंदु is the last stage, जब आप देवी की स्थापना करते हो, बिंदु is the form of शक्ति, उससे पहले उसकी प्रोटेक्शन के लिए बाकी जितने भी पहरेदार हैं या आउटर, अ, बोलते हैं ना, सिक्योर, अ, प्रेसिडेंट की सिक्योरिटी में बहुत सारे लोग रहते हैं। सो जो सिक्योरिटी में सारे जितने भी देवी देवता हैं, जितने भी डीटीज हैं, इष्ट हैं, जिसमें सारे इष्ट आ जाते हैं, वो सब उनकी सबकी एक स्पेसिफिक जगह है श्री यंत्र के अंदर।
ठीक है, तो वो जैसे जैसे आपका बाहर से एक्सटर्नली इंटर्न, हम लोग बाहर से अंदर की तरफ जा रहे हैं ना, वो जैसे जैसे ड्रॉ होता जाएगा they will take their place.
Okay, तो पहले
उसके बाद में it's like you have to worship them. और, अ, इसके ना कुछ नियम भी होते हैं वाइल ड्रॉइंग it. नियम क्या कहते हैं कि पहले तो आप सात्विक भोजन, मतलब सात्विक फूड पे ही रहो, आप कुछ टॉक्सिक कंज्यूम ना करो, which include your alcohol, right? So specifically if you are making it for sadhana, तब तो और भी ज्यादा नियम होते हैं उसमें, तो नॉन वेज तो बहुत दूर, मतलब एटलीस्ट जिस टाइम तक बना रहे हो तब तक तो मत करो। अगर साधना में जा रहे हो तो फिर तो आपको नॉन वेज छोड़ना पड़े-, पड़ेगा उसके अंदर, श्री यंत्र की साधना के अंदर। तो वो I would suggest कि अगर आप प्रॉपर साधना में जाना चाह रहे हो तो you can, uh, connect to any, uh, Shri Vidya साधक, जो श्री, जिनको अथॉरिटी होती है वो साधना का प्रोसीजर बताने की। But, uh, as maximum people are having the mantra, उनके गुरु हैं, गुरु ने उन्हें मंत्र दिया हुआ है, गुरु मंत्र दिया है कान के अंदर, तो they can worship the yantra. And if they are not worshipping it then they can keep it beneath the, uh, vigraha. जो घर में मूर्ति है जिन, जिनकी आप पूजा करते हो, आप उनके नीचे इनको स्थापित कर सकते हो, सो that वो जो एनर्जी आप वर्शिप के टाइम पे, अ, जो चैंटिंग कर रहे हो वो आपकी यंत्र के अंदर मैनिफेस्ट हो या स्टोर हो जाए। वो पॉजिटिविटी घर में कैसे रहती है, पॉजिटिविटी एक जगह स्टोर करते हो ना आप while chanting it. So this is the purpose. ठीक है,
और मैम इस क्लास में सिर्फ हम श्री यंत्र ही बनाना सीख रहे हैं,
बहुत बड़ी बात है कि हम वो पूरा बनाना सीख लें।
मैं फॉलो कर गया हूँ भी, अभी तो हमें ए बी सी डी भी नहीं मालूम, और मैं सिर्फ
हाँ हाँ, इसमें देखो हम वो मैंने एक्चुअली मेरा जो मेन पर्पस था ना इस क्लास का वो ये था कि हमें हमारे आगे पीछे की सारी चीजें पता होनी चाहिए। यंत्र is an instrument, अब वो इंस्ट्रूमेंट कैसे यूज करना है ये तो आपकी कला के ऊपर है। कुछ लोग हैं जो ऑलरेडी एस्ट्रोलॉजी बैकग्राउंड से हैं, अब कमिंग फ्रॉम एस्ट्रोलॉजिकल बैकग्राउंड आपको मालूम है ना कि प्लैनेट्स के सिग्निफिकेशंस क्या हैं, कहाँ प्लेस कर सकते हो, how you can use it for remedy purpose. आप श्रीयंत्र को आप अगर किसी को वैसे भी नेगेटिव, अ, एक होता है ना नजर लग जाना या कुछ प्रॉब्लम होना, तो देर आर सर्टेन प्रोसेस कि आप उसको पेंडेंट, अ, पेंडेंट की तरह भी पहन सकते हो। ऑब्वियसली उसका साइज छोटा होगा, वो भोजपत्र पे बनेगा, ताबीज में भरा जाएगा। अब वो भोजपत्र पे जो यंत्र बनते हैं उसकी अलग इंक तैयार होती है, हर यंत्र की एक अलग डिफरेंट इंक होती है, अलग पेंसिल से यूज होता है वो। You can not make it from normal pen. कहीं पे अनार की लकड़ी की पेंसिल यूज होती है, ठीक है, कहीं पे आग की यूज होती है। सो जैसे हम जड़ी बूटियाँ लेते हैं ना डिफरेंट डिफरेंट, हर जड़ी बूटी का हर चीज का एक सिग्निफिकेशन है। सेम वे अगर हम कोई इंक भी यूज कर रहे हैं, किस पर्पज से यूज कर रहे हैं, इंक उसकी चेंज हो जाती है, बनाने का प्रोसीजर चेंज हो जाता है, टाइमिंग मुहूर्त चेंज हो जाता है। अब यही श्री यंत्र अगर आप आ, उस नक्षत्र में बना रहे हो जो नक्षत्र आपके एट्थ हाउस में फॉल कर रहा है, तो आपको नेगेटिव इफेक्ट करेगा।
ओके।
एनी यंत्र, not only Shri यंत्र, एनी यंत्र, if you are drawing that yantra on the nakshatra, सबकी कुंडली के अंदर छह आठ बारह त्रिक भाव है। अब वो त्रिक भावों में जो जो नक्षत्र आ रहे हैं, उस नक्षत्र के अंदर जब भी चंद्रमा ट्रांजिट करेगा, अगर आप उस दिन आ, कोई भी यंत्र बना रहे हो तो वो आपकी हानि करेगा। सिक्स्थ हाउस में जो आ, नक्षत्र है वो आपको लॉसेस कराएगा, रोग ऋण रिपु से प्रॉब्लम देगा। एट्थ हाउस एडवर्सली इफेक्ट करेगा, ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा, डाउनफॉल आ जाएगा, और ट्वेल्थ हाउस वाला एक्सपेंसेस क्रिएट कर देगा, हॉस्पिटल वाली नौबत आ जाएगी। होता है ना, इसीलिए यंत्र आप किस टाइमिंग पे बना रहे हो वो मैटर करता है, किस नक्षत्र में बना रहे हो, इसीलिए स्पेसिफिक डेज दे रखे हैं।
तो मैम इसका हमें नॉलेज, इसका मैम हमें नॉलेज कैसे आएगा अभी हमें स्पेसिफिक इसी यंत्र, इस यंत्र को
तो यहाँ पे हमने मेन डेज चूज किए हैं, जिस जिन दिनों पे सब लोग यंत्र बनाते हैं, या जो जिस टाइम पे यूनिवर्स ओपन होता है या energies are there which can help you.
let's say ma'am आपने, आपने, आपने मुझे बोला,
So, ma'am, as in like today is a yeah, yeah, please.
Yes.
May I carry on?
Yeah, yeah, please.
या मैम, जैसे आपने अभी बोला कि सन का अगर आपको बनाना है तो आपको संडे का डे चूज करना चाहिए, करेक्ट?
हम्म।
बट संडे का डे हमने चूज कर लिया, अनफॉर्चुनेटली अब जैसे आपने बोला सिक्स एट ट्वेल्व में जो भी आपका नक्षत्र है, अगर आप संडे को बाय मिस्टेक हम उस पर्टिकुलर, अ, मुहूर्त में या हम उसमें
तो इसीलिए उसमें मेंशन भी किया है ना, ये तो एक फर्स्ट लेयर है कि हमने संडे डे चूज कर लिया। सेकंड लेयर कौन सा है? अमावस, पूर्णमासी, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण। This is the second layer of choosing the timings.
Diwali,
You can not make yantra just like that कि आज मेरा मन करा तो मेरे को बनाना है।
Diwali Holi,
Why have kept this workshop on Ashtami and Navami?
Okay.
So it is
Because these are the auspicious days to learn something new.
Yes, tell me. Awesome ma'am, <laughs> नाम नहीं पता आपका।
<laughs> No, it's, it's Ripin this side. It's Ripin. So, uh, as in like today is a Pushya Nakshatra. It is, it is a very good nakshatra today. But अगर लियो Ascendant के लिए तो फिर ये ट्वेल्थ हाउस में फॉल करेगा ना, तो अगर वो इस है ना,
True, true. हाँ बिल्कुल, बट हम we are not worshipping it ना, we are learning it.
Okay.
Understand? We are not make,
No, but अगर हम के, किसी को एडवाइस भी करते हैं to make a yantra, so we will not choose this, uh, day despite of the fact कि, uh, पुष्य नक्षत्र बहुत ही स्टेबल एंड वो वाला है, तो still we will not opt for that.
we will not, correct. देखो यहाँ पे पता है एक, एक चीज आएगी रिपिन कि, अ, जब हम दिन चूज कर रहे हैं ना, obviously Pushya is an auspicious nakshatra, but, अ, जरूरी नहीं है ना कि सब लोगों के लिए ऑस्पिशियस हो।
राइट।
अब क्योंकि यंत्र बहुत जल्दी इफेक्ट करते हैं, this is a quick remedy. यहाँ पे चाहे अच्छा रिजल्ट आना है चाहे नेगेटिव रिजल्ट आना है, वो बहुत क्विकली आएगा।
अब
तो
इसीलिए, अ, इसमें यंत्र चिंतामणि के अंदर स्पेसिफिकली उन्होंने क्वेश्चन ही ये किया है कि जल्दी इफेक्ट करने वाला कुछ ऐसा काम बताओ जिसमें तुरंत मेरा पर्पस फिल हो जाए, लेकिन वो तुरंत पर्पस, हम्म,
तो फिर तो फिर ये संपत और अतिमित्र नक्षत्र में बनाने ज्यादा बेनिफिशियल है।
Correct, you got it right.
ma'am मेरा
अब यहाँ पे जैसे, अ, ए-, एक सेकेंड, अ, तो यहाँ पे अगर किसी को आपको फाइनेंसेस की, फाइना-, अ, किसी का फाइनेंस का इश्यूज है या फाइनेंशियल से रिलेटेड आपको रेमेडी देना है, ठीक है, उसकी इलेवेंथ हाउस में जो नक्षत्र फॉल कर रहा है ना, उस दिन शुक्रवार का कोई भी दिन पकड़ा करके आप उसको यंत्र बोल सकते हो।
राइट। नहीं, अगर इलेवेंथ हाउस का जो लॉर्ड है वो क्षेम में आ रहा हो, सपोज फॉर एग्जाम्पल, या, अ, या आपका किसी और जो अनफेवरेबल नक्षत्र में आ रहा हो, तो फिर हम इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड का कैसे दे सकते हैं?
हम्म, हम्म, हम्म। देखो इलेवेंथ हाउस लॉर्ड का नहीं पकड़ रहे हैं ना, इलेवेंथ हाउस में कौन सा नक्षत्र फॉल कर रहा है, या लॉर्डशिप नहीं पकड़ी जा रही है हम लोग।
हाँ जी। ओके, इलेवेंथ हाउस में ढाई नक्षत्र तो आएँगे ही ना, मतलब इलेवेंथ हाउस में तो जो आपका फेवरेबल नक्षत्र है।
करेक्ट, हाँ, तो वहाँ पे अब वो नहीं है तो दूसरा नक्षत्र आप पिक कर सकते हो ना।
राइट राइट, ठीक है, गॉट इट।
अब I guess एक रेमेडी और थी इसमें, दी-, दीपांशु सर ने ही बताई थी, दीपांशु सर ने नहीं बताई, इट इज मेंशन्ड, अगर आपको टेंथ हाउस एक्टिवेट करना है तो टेंथ हाउस के लॉर्ड जिस भी राशि में जाके बैठा है, हाँ ड्राइंग वाला, करेक्ट, लॉर्ड का जो एनिमल है उस एनिमल का, तो वो, वो नक्षत्र बेसिस पे लिया ना,
वो यस यस, वो दीपांशु सर ने ही बताई है, उसकी ड्राइंग करना है ना उस लॉर्ड के। Right right, I got it. हाँ हाँ, गॉट इट। जैसे सपोज अगर लियो, हाँ, जैसे लियो असेंडेंट में अगर आपके टेंथ हाउस में कोई भी प्लैनेट है तो वो वाला कलर लेना है और जिस नक्षत्र में वो प्लैनेट है उसका आपको एनिमल लेना है, उसका आपको एनिमल।
वो प्लान एनिमल लेना है, करेक्ट। सो अब वहाँ पे समझ में आया कि नक्षत्र का सिग्निफिकेशन कैसे उठाया है।
मतलब ये बहुत क्विक रेमेडीज हैं, what I feel, and the right timings and right knowledge is very much required.
तो यहाँ पे जो हम
It is just like on the dot.
very important, Correct, उसके लिए हाँ, इसीलिए ये चीज mention की यहाँ पे,
मतलब द इनिशियल, uh, hard work, homework is वेरी इंपॉर्टेंट.
इसी देखो मेरा काम था यहाँ पे इंफॉर्मेशन देने का, वो आप किस तरीके से यूज कर रहे हो, हथियार आपको पता है, ठीक है। अब वो हथियार को इस्तेमाल कैसे किया जा रहा है, आपको डूज एंड डोंट्स बताए जा रहे हैं कि ऐसा करना है, ऐसा नहीं करना है।
Right. True.
Now दो दिन के अंदर I can teach you everything कि किस दिन कौन सा नक्षत्र फॉल कर रहा है, किस राशि के लिए आपको कौन सा काम नहीं करना है, because not everyone is astrology enthusiast here.
No, that that really works. वो जो दीपांशु सर जी ने बताई है ना, that tenth Lord का आप नक्षत्र पकड़े, that really works.
हाँ, I know, I know it work very well, मैंने भी दो तीन लोगों को दिया है वो remedy.
That really works.
Yes, so यंत्र का भी इसी तरीके से वर्क करता है, ठीक है।
Okay.
Bhanu sir आप कुछ पूछ रहे थे, आप बताइए।
यस मैम, मैं ये पूछ रहा था भी अब जैसे आ, अभी मैम ने बोला कि टुडे जैसे गुरु पुष्य नक्षत्र, पुष्य नक्षत्र, correct, because I am very fresher for in this, so ये तो मेरे क्यूरियोसिटी थी कि मेरे को ये समझ में आना चाहिए कि कैसे बनाते हैं क्या है, तो मैंने ज्वाइन किया।
पुष, पुष्य नक्षत्र है, हाँ,
I have little bit knowledge about the astrology but not too much. तो उसमें क्या है, अब जैसे अ, नक्षत्र के बारे में तो मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता फ्रेंकली। मेरे को इतना पता है कि सत्ताईस नक्षत्र होते हैं और हर नक्षत्र के चार अ, पड़ाव हैं, पद होते हैं, बट अब कौन से नक्षत्र में कौन सा ग्रह आ रहा है इतना भी मेरे को नहीं मालूम,
पद होते हैं, वो, वो एडवांस, एडवांस हो गया, ठीक है।
तो इतना नहीं। अब जैसे मैम ने बोला कि आज पुष्य नक्षत्र है, पुष्य नक्षत्र में लेट से अ, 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 मैं आपसे जस्ट नॉलेज के लिए पूछ रहा हूँ, पुष्य, पुष्य नक्षत्र में कौन सा अ, अ, ग्रह फॉल अ, आते हैं वो, जैसे लेट से पुष्य में
पुष्य के लॉर्ड कौन है, कौन से?
लॉर्ड तो सैटर्न,
हाँ मतलब राइट।
सैटर्न, तो अब सैटर्न जैसे अब मेरे, मैं मेरे मेरे हॉरोस्कोप की बात करूं, अब मेरे ट्वेल्थ हाउस में सैटर्न है, I am the Sagittarius ascendant, मेरे ट्वेल्थ हाउस में सैटर्न है, तो अब ये मेरा तो छः, अ, छः आठ बारह हो गया।
हाँ, हाँ,
तो अब जैसे अगर मैं
पुष्य नक्षत्र कहाँ फॉल कर रहा है वो देखो ना आप, आप नहीं समझे। अब अभी देखो एस्ट्रोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू हम इसमें बहुत ज्यादा डीपली इंक्लूड नहीं करेंगे, इसीलिए हमने ना मेन डे, डेट्स पकड़ा, जो, अ, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, होली, ठीक है, पूर्णमासी, अमावस, these are the days when one should go ahead. जिसको एस्ट्रोलॉजी का नॉलेज नहीं है,
करेक्ट मैम,
जिसको एस्ट्रोलॉजी का नॉलेज है they can go more specific,
okay,
ठीक है। अब क्योंकि, अ, पहला लेयर था डे चूज करना, दूसरा लेयर था, अ, कि कौन सा रात है, मतलब मून की कौन सी नाइट है, शुक्ल पक्ष, कृष्ण पक्ष, अमावस, पूर्णमासी, ठीक है। उसके बाद आएगा नक्षत्र, it's a third layer.
ठीक है। अब ये जरूरी नहीं है ना कि आ, आ, हर अमावस पे संडे पड़ जाएगा या ट्यूसडे या वेंसडे कुछ भी पड़ जाएगा, समझ रहे हो आप? तो इसीलिए क्योंकि अगर ये इतना जल्दी रिजल्ट लेके आता तो इसके कुछ रिपरकशंस भी है ना, वो आपको पता होना चाहिए कि आपको किस दिन बनाना है, किस किस दिन नहीं बनाना है। अभी डीजे सर ने शायद जब यंत्र दो दो ट्रायंगल बनाने के लिए यंत्र दिया था, एक लेडी को बहुत एडवर्सली इफेक्ट पड़ा, उन्होंने वो चीज ओपनली भी मेंशन भी की है बुक के अंदर, and even he mentioned about this in the video, उसके ट्विंस से she was pregnant and heart beats कम हो गई बच्चों के पेट में,
हम्म, हम्म।
Yes, it was there.
Right?
मैंने वीडियो सुना है।
हाँ, तो यंत्र का जो अफेक्ट है ना वो ऐसे ही है, पॉजिटिव और negative, but it's very reactive, बहुत सडनली रिएक्ट करता है। वो क्यों बोला है कि एनर्जी जैसे आप यंत्र बनाओगे तो घर में कुछ मतलब इधर you will fall sick या फिर कुछ ब्लॉकेज आ जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी इशू होगा। It's like आपको वो एनर्जी विजिबल होगी।
हाँ, अभी ने एक वीडियो में बोला कि अगर पाइप फटेगा आपका पानी का तो समझ लेना it's a good.
मतलब वो सिर्फ स्पेसिफिकली उस चीज के बारे में नहीं बोल रहे हैं, कोई भी ऐसी अबनॉर्मल थिंग जो कि यूजुअली नहीं होती है, अचानक से वो हो जाए while doing it, it's like releasing of.
तो मैं ये तो आप सिखा रहे हो, आप एक वर्कशॉप ऐसा भी लगाइए जिसमें हमें ये समझाएँ आप।
वो तो एड, <laughs> दो दिन में नहीं कवर हो पाएगा Bhanu sir.
नहीं, I am not saying two days, भले जैसे आप एक कोर्स उसके ऊपर
<laughs> Maybe in near future we can go like this कि आगे हम कभी वर्कशॉप करते हैं इन डेप्थ।
डिजाइन करें कि ये हमें ए से लेके इस हम जेड तक पहुँचे, तो अब क्या है, अब ये हम सीख लेंगे तो इसको सीखने के बाद अनफॉर्चुनेटली अगर कोई गलत मुहूर्त में या गलत किसी उसमें हम बना लेते हैं,
No, actually, what I feel, uh, you you have entered a grade 3 class without, uh, mm, you can say, मतलब आपका ऑलरेडी, uh, थोड़ा लेवल ऊपर आ गया है।
हाँ,
अभी इनिशियली मतलब बहुत लेयर्स हैं which has to be open.
correct. मतलब ये जो आप बोल रहे हो ना यहाँ तक जाने के लिए, आप बेसिक समझो ना पहले, बेसिक्स यूज क्यों हो रहा है वो।
जो आपको क्लास, हाँ।
आप, आप आपको जब ये समझ में आएगा ना कि आपको यूज क्यों करना है, फिर आप आगे पहुँचना कि कब यूज करना है, क्योंकि ये कितना इन डेप्थ सब्जेक्ट है जिसको बहुत ज्यादा टच नहीं किया गया है यंत्र को, because एक बहुत बड़ा टैबू है सोसाइटी के अंदर कि yantra is used only in tantric practices, so there is no awareness that they, it's, it's just like कि वो वेपन है सिर्फ मार काटने के लिए यूज होता है, they are not aware कि वो प्रोटेक्शन के लिए भी यूज होता है।
अब वो प्रोटेक्शन के लिए यूज हो रहा है तो कैसे यूज करना है वो पता ही नहीं है। तो बट पहले पता होना चाहिए ना कि वो किस तरीके से यूज होता है, बाद में उसको कैसे बनाना है, कैसे उसकी पूजा अर्चना करनी है, how you have to keep it, how you उसका विसर्जन कैसे करना है। These are advance thing.
नहीं मैम, विसर्जन का आपने बोला, विसर्जन कैसे?
मतलब आपका पर्पस पूरा हो गया, गणपति जी को लेकर के आते हो, विसर्जन करते हो ना, आपने आपकी कोई कामना थी, आपकी इच्छा पूरी है, now what, आप क्या करोगे उसका?
ओके। नहीं तो हम नहीं, मैं वही पूछ रहा हूँ। अब जैसे आपने बोला कि अब मंदिर पे
विसर्जन के भी अलग अलग तरीके होते हैं, अलग अलग यंत्र के। वेरी जनरल is, आप किसी चीज को जब देते हो, जैसे ट्वेल्थ हाउस के अंदर आप, जब हम कोई भी रेमेडी करवाते हैं ना दूर करने वाली किसी को, तो अलग अलग तरीके होते हैं, अलग अलग तरीके से दूर करते हैं। या तुम पानी में बहा देते हैं, जला देते हैं, सेम वे। तो सबसे ज्यादा जो यूज होता है वो है पानी के अंदर विसर्जित करना। आपको वो फाइव एलिमेंट्स के अंदर ही वापस भेजना है, because आप एलिमेंट से ही एनर्जी ले रहे हो। बट this is हम जो आ, क्रिया के लिए जो यूज कर रहे हैं ना, जो हमने तीन फॉर्म स्टार्टिंग में पढ़े थे फॉर यंत्र कि क्रिया के लिए जो यूज होता है शक्ति रूपा, क्रिया रूपा, तो हमारा जो पर्पस है वो क्रिया रूप समझने का है, जो हम पर्पस के लिए, एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए जो यंत्र बना रहे हैं। Now these yantra what you have to do after once your purpose is fulfilled. जो हीलिंग के लिए जो यूज होते हैं वो तो you can keep it for long. जो लोग साधना के लिए यूज करते हैं वो तो बहुत सालों तक चलते हैं। अभी कोई प्राण प्रतिष्ठा के टाइम पे जो यंत्र मूर्ति के नीचे रखा है वो ऐसा तो नहीं ना उसको निकाल के फेंक देंगे,
यस मैम,
वो भी यंत्र यूज हो रहा है। So that is for different purpose, उसका रिक्वायरमेंट डिफरेंट है। अब यहाँ पे हम जो है हम क्रिया के पर्पस से हैं कि हमें कोई काम मैनिफेस्ट करना, वो काम के लिए हमें एनर्जी चाहिए। तो जब वो काम हो जाएगा तो उस चीज की जरूरत भी नहीं होगी ना।
ओके, तो वो वापस हमें यूनिवर्स को देना है।
करेक्ट।
So Ojaswini ji, as in like अगर हम सपोज इन जनरल प्रॉस्पेरिटी के लिए यंत्र बनाते हैं और हम अपने डीटी के नीचे उसको प्लेस करते हैं, तो then मतलब इसको renew within a year on a auspicious day कर दे, मतलब it can be done this way,
ma'am.
वो it's like जैसे हम चार्ज करते हैं, because इसके अंदर क्या energies keep on kept on storing जो हम, राइट, तो उसके लिए आपको ऐसा नहीं है कि आपको दोबारा से रिन्यू करने की जरूरत है।
right
अगर आप इसको नॉर्मल पेपर, because paper पे बनवाने का पर्पस क्या है, so that you can learn how to make it. Otherwise it's all about energy किस तरीके से फ्लो कर पाती है। जैसे मेटल में लीस्ट रेजिस्टेंस में फ्लो कर पा रही है, इसीलिए मेटल के यंत्र होते हैं, ठीक है, या three D form के यंत्र होते हैं।
right
So you can use your medium accordingly,
right.
ठीक है।
So अ- अगर मतलब जैसे अपने घर के मंदिर में हमें यंत्रा प्लेस करना है, एज इन श्री यंत्रा ही करना है, तो फिर हमने जो बनाया है इसको place for years and years कर सकते हैं, पेपर का यंत्र?
हम्म, You can keep it until unless उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं हो रहा है।
okay,
अ, हाँ, खंडित नहीं हो रहा तब तक आप उसको रख सकते हो।
खंडित नहीं हो रहा है मतलब।
खंडित हो जाता है तो ऑब्वियसली विसर्जन is required.
Right, thank you.
ठीक है ना?
मैम, जैसे आप हम हम हमारे हमको सिखा रहे हैं, we are making one, so can I make two at a time?
You can,
Okay, and I can keep it for different purposes.
Yes, but make sure कि, अ, अभी तो मेरा पर्पस सिखाने का है, but if you will make it on the right muhurat that will help you in मच बेटर वे।
But ma'am, जैसे अभी जैसे उन्होंने बोला कि I am तो completely new, I am zero at the astrological level.
use, use Diwali, ग्रहण, ग्रह, मतलब ये तो पता रहता है ना कि कब ग्रहण पड़ रहा है, कब सूतंग लग रहे हैं, उस दिन बना लो।
हाँ। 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 यस, यस। Okay.
Right all these dimension, सारी चीजें मेंशन करो और उस दिन बना लो। उस दिन जो बनेगा ना, it is more effective. उस दिन तो, अ, ग्रहण के दिन तो साधना करना भी बोलते हैं कि it's, it gives you effect in multiple ways.
Okay, okay, thank you.
ठीक है, Anybody else? हो गए सारे doubts clear? Sapna ji, Sandeep sir?
Hello, madam.
हाँ, yes sir.
Madam, for, uh, for learning also Muhurtam is required.
For learning muhurat is no, uh, for learning we have already chosen the right muhurat.
Okay.
<laughs>
No, no, I understand that but because, uh, no, uh, because we will pa- practicing the uh, yantra, no, that will not affect
हाँ, हाँ, हाँ। Yeah, yeah, it will not affect.
uh, any losses or not, like uh, you told, no, madam.
If it is just making, yeah, if it is just, uh, you are doing it for practice purpose, it will not affect. Okay?
Okay, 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 sure. Thank you, madam.
Okay. Any other question? I'm curious, Sapna ji को कुछ डाउट तो नहीं है?
मैम एक क्वेश्चन, अ, इसी के रिलेटेड था। अब जैसे, अब जैसे आप, अ, डीजी सर का मैंने एक सुना, तो आपने भी अभी जैसे उसको रिकॉल करवाया कि किसी लेडी, अ, कोई लेडी प्रेग्नेंट थे तो उन्होंने एक यंत्र सिर्फ बनाया और उनकी हार्ट बीट्स बच्चों के ऊपर नीचे कम हो गई।
हाँ, भन-, हाँ, भानु जी,
तो उस केस में फिर वो अगर लेट से कुछ ऐसी हैपनिंग हो जाए तो क्या करना चाहिए उस टाइम पर?
विसर्जन कर दो,
ओके, इमीडिएट उसको विसर्जन कर देना चाहिए।
इमीडिएट विसर्जन कर दो।
ओके, और अगर
ठीक है, पहली चीज तो ये है कि, अ, मैं पर्सनली यही सजेस्ट करूँगी कि हाफ नॉलेज के साथ में तो जाना नहीं है। ठीक है, और अगर गलती हो जाती है आपको, it's, it is just like आग जलती है तो तुरंत हम आग बुझा देते हैं ना, We don't let it burn, जलने नहीं देते उसको, पानी डाल देते हैं कैसे भी करके। तो it's like like, जिस एनर्जी की वजह से, जिस चीज की वजह से प्रॉब्लम हो रहा है, you have to release that as soon as possible.
Okay. और अब जैसे बन गया, उसका अगर अच्छा इफेक्ट आ रहा है तो उसको फिर हम अपने पास ही रखें, फ्रेम करवा कर रख लें, या
अब वो तो आपकी इच्छा है कि आप किस तरीके से किसी भी यंत्र को फ्रेम करवाना या कैसे भी रखना, it is just like आप उसकी लाइफ इंक्रीज कर रहे हो ना, क्योंकि हर पेपर की भी एक लाइफ है, मेटल की भी लाइफ है।
मैम मेरे पूछने का मतलब ये था, आज हमने लेट से कोई यंत्र बना लिया, सीखा भी ये यंत्र ऐसे बनता है, भी चलो हम फ्यूचर में भी कनेक्ट रहेंगे, ठीक है ना।
हाँ।
तो मैंने आपसे पूछा कि मैम मेरे को इस पर्टिकुलर के लिए ये यंत्र बनाना है, और मैंने उस, आपने मेरे को बता दिया बेटा इस टाइम पे आप बना लो, और ये specific time date each and everything है ना, तो हमने उसको बनाया।
हम्म।
उसके बाद अब हमने उस यंत्र को बनाकर उसका वर्शिप भी डेली करना है, या अगर वो बन गया तो बस वो बना हुआ ही काम कर जाए?
देखो, अगर बन जाता है प्रॉपरली, अच्छा बन जाता है, then you are lucky, you can worship it.
Okay, worship उसका डेली लेवल बेसिस पे करते रहना।
हाँ, मतलब जिस तरीके से आप अ, ईश्वर की चैंटिंग करते हो, because यंत्र है क्या, it is the geometrical form of deity. Mantra frequency form है। आप किसी देवता का मंत्र जाप कर रहे हो, जरूरी नहीं है ना प्रतिमा सामने है, वो मंत्र की फॉर्म में, वो फ्रीक्वेंसी की फॉर्म में है, और वो फ्रीक्वेंसी का डायमेंशनल फॉर्म क्या है, स्ट्रक्चर अगर बनाते हैं तो that is yantra. Okay, when you include या समहाउ जो तंत्र है ना, tantra is a procedure of, जब आप मंत्र को यंत्र के साथ में मिलाते हो to align with deity, that is what the tantra. Tantra is a process कि आपने यंत्र बनाया, ये आप अगर आप यंत्र को देख के आप चैंटिंग कर रहे हो ना, आप you are performing tantra, this is tantra only. आपके पास यंत्र है, ठीक है, घर पे जनरली I से कि हिंदू फैमिली में या वैष्णव और जो बाकी हमारे जो इंडियन फैमिलीज के अंदर मैक्सिमम लोग अपने यहाँ पे यंत्र रखते हैं जो कि ट्रेडिशनल है, उनके यहाँ पे यंत्र होते हैं, एटलीस्ट श्री यंत्र तो हो गई,
Yes ma'am, safety.
ठीक है। वो अगर यंत्र के सामने सा, साधना या आराधना कर रहे हैं तो वो तंत्र ही है, that is a सात्विक तंत्र,
Okay,
ठीक है, because tantra is nothing, it is just a procedure.
correct ma'am.
एक स्पेसिफिक तरीके में मंत्र को चैंट करना, एक स्पेसिफिक काउंट में मंत्र को चैंट करना, सो that जो आपका फिजिकल फॉर्म है डीटी का, जो थ्री डी डायमेंशनल या ज्योमेट्रिकल फॉर्म है, उससे आप अलाइन कर सको मंत्र को।
ठीक है,
So one question is there, what is the difference wi- between making the yantra by own and buying it from the market and then worshipping it?
देखो, when you make the yantra, your brain is working accordingly. It is mentioned in the scriptures that जो यंत्र है वो आपका जो, जो, अ, अभी हमने जो तीन रूप पढ़े थे ना, जो सबसे पहला रूप था उसमें मेंशन है कि entire universe is in the form of molecules. Your body have certain frequency, you are raising your frequency while you are making the yantra. आपके ब्रेन के अंदर स्पेसिफिक, अ, वाइब्रेशंस हो रही है, या आप ये कह सकते हो you are actually opening those blocks.
Okay.
जब हम चैंट करते हैं तो चैंट करने के बाद में हमारे बॉडी के सेल्स भी उसी तरीके से वाइब्रेट करते हैं। So while making yantra your brain is working in that direction, because जैसे आप लाइन खींच रहे हो तो आपका दिमाग भी वैसे लाइन खींच रहा है ना, तभी आप लाइन खींच पा रहे हो। So you are following that procedure.
Right.
So it is like practicing mentally, right? It gives somewhere the same effect, most of a healing effect. And coming from art background, so I'll say कि, अ, ये थोड़ा सा फोकस करने का सबसे बेस्ट तरीका है to indulge yourself in, because आप देखो ना जितनी भी हीलिंग आर्ट होती है इट, अ, वहाँ पे ज्योमेट्रिकल, अ, चीजें बनाई जाती है, लाइक मंडला, जो एक, एक, एक स्पेसिफिक, अ, उसमें होती है, ज्योमेट्रिक, अ, फॉर्म में होती है।
Right. So that actually releases your emotions and energy, what you're feeling, and just, you know, just, and as in if we buy, like अगर हम खरीदते हैं एंड then उसको वर्शिप करते हैं तब भी तो हमारा भाव जाएगा ना उसमें, बट एज इन जैसे,
Correct, वहाँ पे जा रहा है ना, वहाँ पे आपको चैंटिंग करना रिक्वायर्ड है।
और उसमें जैसे you are saying कि metal is, uh, least resistant, right?
हाँ, वहाँ पे एनर्जी अच्छे से फ्लो कर पाती है।
तो, तो फिर मतलब the effect, uh, given by making, इसमें जैसे बनाने में हमने एनर्जी डाली तो उसमें हमारी as in a metal use करने से रेजिस्टेंस कम है, तो ऑलमोस्ट इक्वल इफेक्ट देते हैं अगर हम उसकी भी प्रतिष्ठा भाव से करते हैं तो।
हम्म। देखो अब मैं यहाँ पे ये कहूँगी रिपिन कि यहाँ मेरा थोड़ा सा मानना और या मत मेरा थोड़ा सा अलग है कि आप जब कोई चीज खरीद के ला रहे हो, अगर, अ, वो किसी न किसी ने ड्रॉ की होगी ना, किसी ने तो बनाई है।
हम्म। राइट।
जब, अ, शिव जी पार्वती जी को बोलते हैं ना कि आप पहले स्क्वायर बनाओ, उसके बाद में दो विलय बनाओ अंदर, मतलब he is telling the process of making yantra.
राइट।
अब if you are not comfortable then somebody else is making for you, but it has to be made by somebody in that dimension, that proportion.
Got I got the point. The way you make food for yourself, it tastes awesome to you. And अगर कोई कुक बना के देगा तो उसका स्वाद
Correct. बाहर से देखो खाना पेट में तो जा ही रहा है, बट आप अगर आप खुद बना रहे हो ना, you can, uh, do certain changes अपने स्वाद के हिसाब से कि नमक ज्यादा करना है कम करना है।
करेक्ट। अनुसार
बाहर से आ रहा है तो वहां पे आपका कंट्रोल नहीं रहता कि उसने किस, अ, एक उधर किस भाव से बनाया है।
किस भाव से, किस इंटेंशन से बना।
Correct, you, you got it right, वो किस भाव से बनाया गया है।
आई आई थिंक उनका purpose of is like to selling and making money.
Correct,
उनका पर्पस वो भाव है ही नहीं जो इंटेंशन आपने डालनी है कि मुझे ये चीज, I I am looking for for this purpose, I am making the yantra for this particular purpose.
intention matters, क्योंकि, uh, that is like energy manifestation, that's how manifestation work,
Got it, got it. Right, thank you.
right? So that is why making is more suitable. It's better to learn and make yourself instead of buying it and, uh, start worshipping. It's like Zomato का खाना.
I I I get the point, I get the point. मतलब वो ब- कहते हैं ना कि अ, कुछ उ- अ, अगर हम पौधा भी लगाते हैं जो खुद बो के उगाया होता है ना, उसकी फीलिंग ही अलग है, काइंड ऑफ that.
Okay. हाँ, अभी जब जब ये यंत्र बन जाएगा, is it the first yantra that you will be making, uh, uh, Ripin?
Yes, yes, yes. I, I, I really, I was really into it, and that the I have set an intention few days back, and I don't know from where did I get your uh, this uh, YouTube uh, channel and video.
You will.
It comes, you know, and then I just sub subscribe your channel and I look into that just a day two back.
Hmm.
Then, you know, just मैंने जैसे ही subscribe किया, तो the very next day it's more like कि है ना. Uh, I saw the post, the workshop class. I was so happy. I was like, you know, जो तुम manifest करते हो ना, तो आज.
Hmm. That, that's how manifestation work. Same thing was, uh, told by Bhanu sir.
And I was looking, हाँ जी, I was really looking. I just subscribed your, your channel just because कि मैंने वो book नहीं पढ़ी थी, त्रिक भावों की गाथा.
Hmm.
So I was like, this is the better way, and the way you narrate and the way you, you know, speak is very uh, heart touching and effective.
Hmm.
So <laughs> Oh, I was just uh, listening that uh, uh, Shani in sixth bhav, Shani Ketu Rahu.
Thank you, thank you very much, Ripin. Minute. <laughs>
So I was eh, the way it was there that that comes. Then then I saw the post. I was like, I'll I'll just join it. And मुझे ऑथेंटिसिटी तो वैसे ही बहुत ही, मतलब I connect to you so well, क्योंकि मुझे लगता है कॉमन कॉर्ड है ना, समझाने का तरीका जो हम जो जैसे सीखा है तो वो आगे पढ़ाना भी वैसे ही आएगा।
Okay. हाँ. <laughs> वही, हाँ। अब देखो वो, वो चीज होती है ना रिपिन, कि आप गुरु से क्या सीखते हो, आप गुरु से गुरु बनना ही सीखते हो, वो आपको वही सिखा सकता है।
गुरु ने, गुरु की झलक आ जाती है।
हाँ, तो वहां आप वो पास ऑन भी वही करोगे जो आपने सीखा है, आप कुछ अलग नहीं दे सकते क्योंकि आपको आता भी वही है, right?
True, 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 true.
So I not say, but yes, I tried my best कि I can give you best in these 2 days.
No, no, I can see that. I can see that.
<laughs> All right.
Thank you.
Okay. Uh, anybody else?
So anyone else, uh, और कोई questions कुछ पूछना चाहे तो पूछ सकते हैं, so that we can end the session.
Any another question? Okay. हाँ, it's already like we have crossed the time limit. So, uh, जिन लोगों को शाम को ज्वाइन करना है, uh, you can also join in the evening, uh, to, you know, start making it. A3 का शीट ले आना, मैं एक बार ग्रुप में और अपडेट कर दूंगी A3 के लिए, ठीक है? All right, thank you everyone for joining, and I hope you all enjoyed the session.
Thank you so much.
All right, Ripon, thank you.
Thank you.
Okay, you can end the session, uh, uh, Sachin sir.
Ma'am, uh, uh, what's the timing in evening?
Evening 8.
8.
Yeah, okay. Yeah. So I'm ending the session. Okay.
Thank you ma'am, मजा आया हमें बहुत।